नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? एक नई शुरुआत टीम Pariksha Plus के द्वारा आप सभी के लिए की जा रही है और आरआरबी के तमाम वैकेंसीज के लिए टीम Pariksha Plus, जिसकी जड़ ही टेक्निकल है कहीं ना कहीं, जिसकी सारी फैकल्टीज सारे इंजीनियर्स हैं और इनके आपके मार्गदर्शन में बहुत ही बेहतरीन कोर्स चलाया जा रहा है जो आरआरबी, एएलपी और टेक्नीशियन की एक साथ बहुत मिनिमम प्राइस में चार सौ निन्यानवे में चलाया जा रहा है। इस बैच की शुरुआत करने से पहले ही मैंने आपको सब कुछ बता दिया था, लेकिन जब आप किसी चीज़ की तैयारी प्रारंभ करते हैं दोस्त, तो एक चीज़ समझते हुए चलिएगा कि आपको यह समझ में आना चाहिए कि हम जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछते हैं और उसका कैसे हमें करना है। तो आज के सेशन में मैं कंप्लीट आपका जो ट्रेंड एनालिसिस है, किस प्रकार से आरआरबी में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, साथ में हमें आपको कंप्लीट जो आपका पेपर सॉल्यूशन है, ये मैं पूरा आपको पेपर लेके आया हूं। ये जो पिछले बार आपका आरआरबी आया था 2018 में, उसके संबंध में आपका एक एक क्वेश्चन मैं सॉल्व कराऊंगा और दिखाऊंगा आपको कि किस प्रकार इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमें किस प्रकार इन्हें हल करना है और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए तरीके क्या हो सकते हैं कि हम कम से कम समय में बेहतरीन तरीके से सिलेक्शन ले लें। टीम Pariksha Plus ने अगर आपकी जिम्मेदारी है ली है तो निश्चित रूप से बाकी सारी बैचेस की तरह आप में बहुत मैक्सिमम क्वालिटी के साथ बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको इसे कंप्लीट कराएगी और आपकी सफलता का मार्ग प्रशस्त करेगी। एक बार सभी लोग जितने मित्र आ गए हैं सेशन को लाइक कर दे और भाई अपनी मौजूदगी दर्ज करवा दे, कमेंट करके बता दे कौन कौन आ गया है, आप में से कौन कौन तैयारी कर रहे हो। जो बच्चे अभी देख रहे हैं वो भी, जो बच्चे बाद में देखेंगे वो भी मुझे बता दें कि कौन कौन इसकी तैयारी कर रहे हैं, तो इसके बारे में आते देखते हैं। देखिए, अगर आरआरबी एएलपी टेक पिछली बार की बात किया जाए तो दोनों के कंबाइंड पेपर होते थे, इस बार दोनों वैकेंसीज अलग अलग हैं, तो हो सकता है बच्चों कि आपका इस बार पेपर अलग अलग हो, बट चांसेस ये हैं कि जैसे पिछली बार पैटर्न और सिलेबस सेम था, इस बार भी एएलपी और टेक का पैटर्न और सिलेबस बिल्कुल सेम रहेगा। टेक मतलब टेक्नीशियन का है। यहां पे इसमें जो संभाग पूछे जाते हैं सीबीटी वन में मैथ्स, रीजनिंग, साइंस और जीके करंट अफेयर्स। जीके और करंट अफेयर्स अगर आप यहां पे देखोगे तो आप देख पा रहे होगे टोटल कितने क्वेश्चन है, टोटल 10 क्वेश्चन। यहां पे टोटल 10 क्वेश्चन जो आपके हैं वो किसके पूछे जा रहे हैं, हाँ 10 क्वेश्चन जो है बच्चों वो केवल और केवल जीके और करंट अफेयर्स के पूछे जा रहे हैं। ऐसे ही अगर बात किया जाए केवल यहाँ पे 10, 10 क्वेश्चन अगर देखा जाए तो जीके और करंट अफेयर्स के, बाकी मैक्सिमम क्वेश्चन जो आपके हैं वो मैथ्स, रीजनिंग और साइंस के पूछे जा रहे हैं। साइंस में यहाँ पे कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 20 क्वेश्चन, 8 3 11 9 20 अगर आप देख लोगे, और यहाँ पे अगर काउंट करोगे तो 4 2 6 6 5 11, ग्यारह और दो तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस इक्कीस, लगभग बीस से इक्कीस प्रश्न आपके किसके होते हैं, यहाँ पे आपके रीजनिंग के होते हैं। और बाकी जो बचे होते हैं मैथ्स होते हैं, इनमें लगभग बीस पच्चीस बीस पच्चीस का रेशियो आपका चलता है। टोटल पचहत्तर क्वेश्चन होते हैं, तीस यहाँ पे हो गए तो पैंतालीस आपके बचे, यानी कि बीस यहाँ पे हो गया तो पच्चीस यहाँ पे, तेईस चौबीस यहाँ पे, कभी बाईस तेईस चौबीस यहाँ पे, इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपका एज पर सिलेबस होता है, लेकिन क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में पेपर हुआ था तो किन्हीं शिफ्ट में आपने देखा गया था कि नंबर सिस्टम या बॉडमॉस के क्वेश्चन ज्यादा थे, किन्हीं शिफ्ट में टाइम स्पीड डिस्टेंस के क्वेश्चन ज्यादा थे, किन्हीं शिफ्ट में एलसीएम एचसीएफ के थे। तो ये वेरिएबिलिटी जब मल्टीपल शिफ्ट में होता है तो लगा रहता है। सिमिलरली रीजनिंग में जैसे जिस शिफ्ट का मैं आज करा रहा हूं, इसमें आप देखोगे तो syllogism, relationship, mathematical operation, coding decoding के एक भी प्रश्न नहीं था ये। लेकिन अगर आप इन सबको देखोगे एनालिटिकल रीजनिंग में, जिसमें वाटर इमेज और मिरर इमेज होते, इन सबके भर भर के क्वेश्चन थे। तो ये वेरी करता रहता है और इसी अकॉर्डिंग हमें अपनी तैयारी करनी भी चाहिए। तो जब आप तैयारी करने के लिए सोच ही लिए हो तो बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी आपको करनी है। टीम Pariksha Plus जो नए बच्चे हैं जो अभी तक नहीं जुड़े हैं और चाह रहे हैं कि बहुत बेहतरीन कोर्स मिले, बहुत कम प्राइस में मिले, तो आरआरबी के लिए जो आपका एएलपी और टेक्नीशियन दोनों के सीबीटी वन और टू दोनों का बैच जो पंद्रह सौ निन्यानवे का था सत्तर परसेंट ऑफ पे अभी आपको चार सौ निन्यानवे मिल रहा है। और इसमें आपको लाइव क्लासेस और उनकी रिकॉर्डेड क्लासेस, सारी स्टडी मटेरियल और इसकी वैलिडिटी टिल एग्जाम, मतलब आपकी एक साल कंप्लीट रहेगी जब तक आपका फाइनल प्रोसेस नहीं हो जाएगा। तो बहुत बेहतरीन कोर्स डिजाइन किया गया। आते हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको कैसे इसे लगाना है। तो बहुत अच्छे से मैं आपको पूरा एक एक क्वेश्चन एनालाइज करूंगा, क्यों ऐसा क्वेश्चन पूछा गया, कैसे पूछा गया और इसके लगाने का तरीका क्या है, और साथ में क्या इस बार जो पेपर हो रहा है इसमें पूछे जाने के चांसेस हैं कि नहीं है, इन बारों में बातों में डिस्कस करता रहूंगा और आपको मैं सॉल्यूशन करवाता रहूंगा। तो अगला आपका जो आधा एक घंटा डेढ़ घंटा जो भी आपको लगेगा पचहत्तर क्वेश्चन करवाने में, वो आपके लिए बहुत ही निर्णायक साबित होने वाला है। तो इसे आप लोग जरूर देखिएगा। यहां पे अगर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन पे आते हैं, पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो नीचे संख्या दी गई है, नीचे दिए गए भिन्नों में से कौन सा भिन्न पांच बटे आठ जोड़ने पर परिणाम के रूप में क्या देता है, परिणाम के रूप में एक देता है। आपके पास यहाँ पे चार भिन्न थे, इसमें आपको क्या जोड़ दिया जाए तो एक दे दे। तो भाई ये छह बटे चौबीस, छह बटे चौबीस है, मतलब कि इसमें हम क्या जोड़ दें, इसमें हम अगर चौबीस, इसे जो आपका डिनोमिनेटर है ये चौबीस है, चौबीस बटे चौबीस होता तो हम ये क्या करते, ये आपका एक आ जाता। लेकिन चौबीस बटे चौबीस होने के लिए इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अट्ठारह बटे चौबीस जोड़ना पड़ेगा। लेकिन आपसे वो पांच बटे आठ जोड़ने को बोल रहा है तो ये नहीं होगा। पांच बटे दो में क्या जोड़ दें, पांच बटे दो ऑलरेडी एक से ज्यादा है तो ये विकल्प वैसे नहीं होगा।
छह बटे सोलह में हम क्या जोड़ दें, यहाँ पे दस बटे सोलह अगर हम जोड़ेंगे तब एक आएगा, लेकिन दस बटे सोलह जो यहाँ पे दस बटे सोलह की बात किया जाए तो दस बटे सोलह ही पांच बटे क्या हो जाएगा, यही पांच बटे आठ के बराबर हो जाएगा, यानी सी विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये भी क्योंकि एक से ज्यादा था तो ये भी विकल्प नहीं होगा। तो अगर ऐसे प्रश्न आते हैं तो कई बार हम क्या करते हैं, ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड से, मतलब ये ऑप्शन ये ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, फिफ्टी फिफ्टी बचा, अब दोनों हम क्या कर लेंगे, मैच कर लेंगे और इस प्रकार से हमारा उत्तर आ जाएगा। तो आपका डेसिमल फ्रैक्शन, डेसिमल फ्रैक्शन आपसे, हाँ ठीक है, एक बार आप अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल कर लीजिएगा प्रेम जी। तो यहां पे डेसिमल और फ्रैक्शन से आपका क्या होता है, डेसिमल और फ्रैक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हर शिफ्ट में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप लोग यहीं पे नोट कर लेना बेटा कि डेसिमल फ्रैक्शन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है यहां से। और आप किसी भी, किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो इस लेवल पे, आगे आपकी एनटीपीसी भी आएगी, आगे आपका ग्रुप डी भी आएगा आरआरबी का। जैसे अभी जो रेलवे मिनिस्टर हैं उन्होंने घोषणा कर ही दी है कि हर साल आएगी वैकेंसी, तो क्यों ना ये तैयारी हम लोग क्या करते रहें, अभी से करते रहें। वेरी वेरी गुड इवनिंग भैया सभी को। तो ये डेसिमल फ्रैक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, इसका उत्तर आप भी देना। रीजनिंग का क्वेश्चन है, कंप्लीट 75 क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा और बहुत अच्छी एनालिसिस के साथ आपको करवाऊंगा। सॉल्यूशन और एनालिसिस दोनों ही आपका यहाँ पे बहुत जबरदस्त होने वाला है। तो इसे देखो, यहां पे बोला है कि यदि आकृतियों के दाएं और दर्पण रख दिया जाए, दाएं और दर्पण, यहां पे ये दर्पण रख दिया है, इमेज आपको क्लियर दिख रही होगी, नहीं दिख रहा है तो मैं एक बार इसकी ब्राइटनेस कम कर दे रहा हूं, अभी आपको दिख रही होगी। यहां पे दर्पण रखा है, आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी छवि इसका क्या बनेगा, इसका आपका मिरर इमेज बनेगा। तो आप देखो अगर ये बीच में दर्पण है तो ये दर्पण में ये तो प्लस साइन ऐसे ही बनेगा, ये ट्रायंगल बनेगा, और क्योंकि ये इधर को झुकाव है तो ये इधर को झुकाव होगा, ये सर, ये गोला ऐसे आएगा और उसके बाद ये नीचे को आया है तो नीचे आएगा, ये प्लस है, ये गोला बनेगा। इससे मिलता हुआ फिगर आपका कौन सा है, प्लस ये बी वाला फिगर आपका है, मतलब कि बी कहां पे है, तो आप इसमें ध्यान देना, विकल्प डी में बी दिया हुआ है। जनरली बच्चे देखते हैं ये बी है तो विकल्प बी पे टिक लगा देते हैं, जो कि गलत हो जाएगा। विकल्प बी पे क्या दिया हुआ है, डी दिया हुआ है, और डी पे आपका बी दिया हुआ है, मिरर इमेज जो आपका यहां पे बन रहा है वो बी बन रहा है, तो उत्तर आपका क्या आएगा, यहां पे बी आएगा। क्या आएगा, बी आएगा। हाँ, बहुत बहुत आभार आपका डॉक्टर दीप्ति जोयल जी। भाई बाकी लोग भी जो भी क्लासेस करते रहते हो वो एक बार रिव्यू जरूर देते रहो, ताकि जो बच्चे नए कोर्सेज में जुड़े। अभी हम लोग आरआरबी का बिल्कुल नया स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं, आपको मैथ्स मैं खुद पढ़ा रहा हूं, मेरा खुद इलेक्ट्रिकल इंजीनियर रहा है, इंजीनियरिंग रहा है। आपको रीजनिंग आशीष सर पढ़ा रहे होंगे, वो खुद इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग किए हुए हैं, मेरे साथ की किए हुए हैं। आपके जो साइंस हैं वो एमएससी फिजिक्स से हैं, वो आपको नवीन सर पढ़ा रहे होंगे, और उसके अतिरिक्त जो इंजीनियरिंग का पार्ट होगा वह मैं खुद आशीष सर खुद आपको बता देंगे। हम लोग का खुद ही जो प्रैक्टिकल हम लोग करके आए हैं, जो एक इंजीनियरिंग की लाइफ जी के आए हैं, वो लाइफ आपको दिलवा देंगे। इस हिसाब से हम लोग को पढ़ना है, ठीक है।
हाँ, तो यहां पे बाकी जिन बच्चों को आरआरबी का कोर्स परचेज करना है बहुत ही मिनिमम प्राइस में है, आप Pariksha Plus ऐप से ही जुड़ सकते हो। इसे हम लोग देखते हैं कि तत्व ए, बी और सी, यहां पे डोबरेनर, यहां पे अगर आप देखते होगे तो डोबरेनर का जो ट्रेड है यहां पे इस पे प्रश्न था, और इनका ट्रेड क्या बोलता था कि अगर कोई तीन, कोई तीन एलिमेंट एटॉमिक मास इन्होंने ऐसे सेट किया, ट्रेड मतलब इन्होंने तीन तीन के सेट में सेट किया एटॉमिक मास के आधार पे, और इन्होंने बोला अगर पहले तीसरे का एवरेज ले लिया जाए तो बीच वाले का मिल जाता है। और इसी पे इन्होंने क्वेश्चन पूछ लिया कि तत्व ए बी सी जो डोबेराइनर के त्रिक के रूप में है, यदि ए का परमाणु भार 40 बेटा, सी का परमाणु भार एक सौ सैंतीस है, तो बी का क्या होगा? ए का इन्होंने क्या बोला, ए का 40 बोला, और बी का कितना बोला, बी का एक सौ सैंतीस बोला, सी का एक सौ सैंतीस बोला। बी इन्होंने पूछ लिया क्या होगा, तो बी क्या हो जाएगा, 40 प्लस एक सौ सैंतीस हो जाएगा, और बटे अगर हम क्या कर देंगे, दो कर देंगे तो उत्तर आ जाएगा, यानी ये कितना हो जाएगा, ये आपका 177 हो जाएगा, बटे दो हो जाएगा, दो अठे सोलह, फिर दो अठे सोलह, अट्ठासी दशमलव समथिंग आएगा। अप्रोक्सीमेशन में अगर आप निकालोगे तो क्या आ जाएगा, अट्ठासी इसका एटॉमिक मास आ जाएगा। क्या आ जाएगा, अट्ठासी इसका एटॉमिक मास आ जाएगा। मुझे कमेंट करके ये बताना कि 40 किसका होता है, कैल्शियम का होता है क्या एटॉमिक मास, एक सौ सैंतीस किसका होता है ये मुझे बता देना, और अट्ठासी किसका एटॉमिक मास होता है ये मुझे कमेंट करके आप सभी लोग बता देना। बताओगे कि नहीं बताओगे, कमेंट करके मुझे जरूर बता देना। तब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, और बहुत ही आसान, अगर आप लेवल देखोगे बच्चों तो लेवल इसका बहुत आसान होता है। मैं आपको साथ साथ बताता चलूं कि जो सीबीटी होता है इसका आप उत्तर देते चलो। मैं आपको बता दूं कि जो सीबीटी वन होता है बेटा, सीबीटी वन केवल क्वालिफाइंग होता है। सीबीटी वन क्या होता है, ये क्वालिफाइंग होता है, और क्वालिफाइंग में इसका जो लेवल होता है वो वेरी इजी होता है। क्वालिफाइंग मतलब कि आगे के चरण में आपके इसके अंक नहीं जोड़ेंगे। आप पंद्रह गुना बच्चे क्या होते हैं यहां पे सीबीटी वन से सीबीटी वैकेंसी के पंद्रह गुना बच्चे सीबीटी वन से सीबीटी टू में क्या हो जाएंगे, चले जाएंगे। 499 प्राइस है बेटा, केवल 499 प्राइस है, बहुत बहुत मिनिमम में रखा गया है, ठीक है। तो ये बहुत इजी होता है और आप इस पे देख सकते हो, एक बगीचे में आम और नीम के 361 पौधे हैं। क्या बोला है, आम और नीम के पौधों की संख्या का अनुपात। ये सपोज करो आम है, ये सपोज करो नीम है, इनकी संख्या का अनुपात 8 के अनुपात 11 है। बोले कुल जो है वो 361 है। कंपैरिजन आप लगा दो, मैं आपको कोर्स में भी बताऊंगा, कंपैरिजन लगा दो, ये ग्यारह आठ उन्नीस हो जाएगा, 19 के बराबर कितना हो जाएगा 361। अगर आपको बेटा वर्ग पता होगा, है ना, वर्ग पता होगा तो पता होना चाहिए कि 19 का वर्ग क्या होता है 361।
यानी यहां से यहां आने में वर्ग हुआ है, आप ऐसे बोल सकते हो। ये 19 का गुणा कर दोगे तो 361 आ जाओगे। बोल रहा है बगीचे में कितने नीम के पेड़ हैं, नीम आपको 11 दिख रहा है, 11 में अगर 11 का किसका 19 का गुणा कर दोगे तो आपका उत्तर आ जाएगा। आज ही मैं आपको यहीं पे ट्रिक बता दे रहा हूं, जनरली मैं पेड क्लास में बताता हूं, बट आप समझना, अगर 11 का गुणा करेंगे तो 9 को आप एज इट इज उतार लो, 9 1 10 कर दो 0 आएगा, जो एक आया है इसे एक में जोड़ के लिख दो तो उत्तर आ जाएगा 209, यानी ए विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 209 आपका सही जवाब हो जाएगा। तो अगर आपके पास कॉन्सेप्ट है बढ़िया, अगर आपके पास बढ़िया ट्रिक्स हैं, तो आप इस परीक्षा में अव्वल आ सकते हो, इस परीक्षा में प्रथम आ सकते हो, इस परीक्षा को अपने नाम कर सकते हो और ALP technician में आप कहीं ना कहीं एक नौकरी ले सकते हो। आपको अगर एलिजिबल हो, केवल आपको आईटीआई चाहिए या फिर आपका डिप्लोमा चाहिए या फिर आप इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हो तो आप इसके फॉर्म भर सकते हो। सीबीटी वन के बाद आप सीबीटी टू में जाओगे, जहां पे पार्ट ए होगा, पार्ट बी होगा, पार्ट बी भी क्या होता है, क्वालिफाइंग होता है। तो जब सब क्वालिफाइंग ही है तो किसके बिहाफ पे आपका सिलेक्शन होगा? होगा ना भैया, सिलेक्शन तो उन्हें लेना ही लेना है। किसके बिहाफ पे लेंगे? ए के बिहाफ पे लेंगे। और इसमें भी क्या पूछा जाता है, मैथ, रीजनिंग और साइंस। मतलब आपको ना जीएस पढ़नी है, ना आपको इंग्लिश पढ़नी है, ना आपको हिंदी पढ़नी है। क्या इससे आसान कोई पेपर है? और Salary आपको बता दूं, ALP की जो Salary होती है सत्तर पचहत्तर हजार तक बैठती है। ओवर टाइम भी करते हैं तो लाख लाख भी कमाते हैं। ये होती है ALP की Salary. रेलवे में Salary की कमी कभी किसी को नहीं होती है। आगे क्वेश्चन देखते हैं। कोई धनराशि, कोई धनराशि 7.5% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए निवेश की गई थी। यदि निवेश पांच वर्ष के लिए किया था तो अर्जित ब्याज तीन सौ पचहत्तर रुपए अधिक होगा। शुरुआती निवेश की गई राशि कितनी थी? इसका इतना बढ़िया ट्रिक है, आप पहले देखो 7.5% के हिसाब से की गई और ये कितने साल के लिए की, चार साल के लिए की गई। लेकिन कह रही अगर चार ना किया गया होता, पांच साल किया गया होता तो कितने साल के लिए अतिरिक्त किया गया होता, एक साल के लिए अतिरिक्त किया गया होता। और इस एक साल के अतिरिक्त के लिए रेट तो 7.5 ही परसेंट होता, लेकिन जो ब्याज अतिरिक्त मिलता बेटा कितना मिलता, तीन सौ पचहत्तर रुपए मिलता। तो आप ये देख पा रहे होगे क्या कि जो तीन सौ पचहत्तर रुपए है ये इसी एक साल के लिए हो रहा है और एक साल में जो रेट बढ़ेगा, मतलब रेट तो वही रहेगा बट जो ब्याज बढ़ेगा वो 7.5% के हिसाब से, तो इसी 7.5% का फायदा देखो यहां पे चार साल था तो 7.5% के हिसाब से कितना ब्याज हुआ, 7.5% के हिसाब से सात, ये चौदह दूना अट्ठाईस हुआ, ये कितना हुआ अट्ठाईस हुआ। और उसके बाद यहां पे पांच होगा तो 7.5 के हिसाब से उसमें 7.5 और जुड़ जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा 35.5 हो जाएगा। यहां पे ब्याज कुल कितना मिल रहा है 35.5। तो अंतर 28 से 35.5 में 7.5% का है और इसके कारण जो क्या मिल रहा है, ब्याज मिल रहा है वो तीन सौ पचहत्तर रुपए मिल रहा है। तो आप देखो तो ये सात पॉइंट पांच परसेंट तीन सौ पचहत्तर, कितना बेहतरीन कैलकुलेशन दिया है। सात दुनी होता है, साढ़े सात का हो जाएगा पंद्रह, साढ़े सात का पंद्रह यानी कि एक सौ पचास, और उसका करोगे तो तीन सौ, यानी अगर हम चार बार करते तो कितना आता, तीन सौ जाता। अगर हम पांच बार करेंगे, कहने का मतलब पचास का गुणा कर दोगे तो तीन सौ पचहत्तर आ जाएगा। तो ये पचास अगर सात पॉइंट पांच परसेंट इतना है तो सौ परसेंट, क्योंकि इसने क्या बोला कि इनिशियल में कितना निवेश किया था, तो सौ परसेंट क्या हो जाएगा, इसमें भी पचास का गुणा कर दोगे, यानी कि आप सीधा सौ में पचास का गुणा कर दोगे तो उत्तर क्या आ जाएगा, उत्तर आपका पांच हजार आ जाएगा। कितनी आसानी से आपने इसका उत्तर निकाल लिया। इसका बी विकल्प क्या हो जाएगा, बी विकल्प सही हो जाएगा। तो आप तरीका देख रहे हो, ये तरीका आपको क्लास में मिलने वाला है, ये तरीका आपको इस तरीके से पढ़ाने वाले हैं हम लोग, ताकि आप कम समय में बेहतरीन तरीके से इसको क्या कर सको, इस परीक्षा को निकाल सको। यह परीक्षा आपकी ही नहीं, टीम Pariksha Plus की एक ड्रीम परीक्षा होने वाली है, क्योंकि हमारा बैकग्राउंड ही टेक्निकल है, हमारा बैकग्राउंड ही इंजीनियरिंग है, और मैं चाहता हूं कि हमारे जो छोटे भाई हैं, हमारे जो जूनियर हैं, वो हमसे जुड़ के और अपनी सफलता का मार्ग प्रशस्त करें। एक मेरे अंदर भी कहीं ना कहीं वो, आप इस चीज को समझ सकते हो भाई कि एक अपनापन सा लगता है उन बच्चों के साथ, टेक्निकल बच्चों के साथ, जब वो क्या करते हैं, तैयारी करते हैं। और मैं चाहता हूं कि ऐसे सारे लोग, आप भी आप भी इस बात को फील कर पा रहे होगे, जो मेरे मन की भावना है उसे समझ पा रहे होगे। आप जिस फील्ड में होते हो, आप अपने जूनियर को, अपने छोटे भाई को उस फील्ड में हर संभव प्रयास करते हो, हर प्रकार से उसे मदद करते हो ताकि वो सही जगह पहुंच जाए। आप उसके लिए आदर्श बनना चाहते हो, मैं भी वही चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आप मेरे जो छोटे भाई हो, हम लोग अगर वो इंजीनियरिंग में जो नॉलेज लेके आए हैं, मैं आपको बताऊं, ए I triple E के रैंकर मैं रहा, आशीष सर रहे आपके, और ए आई ट्रिपल ई में पंद्रह हजार चौदह हजार रैंक लाना आसान नहीं होता। अगर आप लोग बैकग्राउंड इंजीनियरिंग बैकग्राउंड होगा तो आपको पता होगा, ये चीज आप समझ सकते हो। और वो, वो अंदर से ऊर्जा आ रही है आपको ये पढ़ाने के लिए, वो मन जो कर रहा है कि नहीं ये वैकेंसीज हम आपको, ये वैकेंसी में आपको हम नंबर एक दिलाएंगे, कुछ भी हो जाए। जैसे ये प्रश्न था साइंस का, ये मतलब एक दिल खोल के प्रश्न है, क्या बोल रहे हैं, चार केजी की एक वस्तु विरामावस्था की स्थिति में है, वो स्टैटिक पोजीशन पे है, वो रुकी हुई है, एट रेस्ट पे है। क्या बोले, एक स्थिर बल की क्रिया के तहत या पांच मीटर पर सेकंड की गति प्राप्त करता है। बल द्वारा किया गया कार्य क्या है? बल द्वारा किया गया कार्य है जो वर्क होता है वो क्या होता है, चेंज इन एनर्जी होता है। वर्क चेंज इन एनर्जी, या आप जो पढ़ते हो जो कार्य होता है वो चेंज इन एनर्जी होता है। अगर पांच मीटर पर सेकंड की गति प्राप्त करता है, इनिशियल में रेस्ट था, तो अगर हम काइनेटिक एनर्जी फाइनल में से काइनेटिक एनर्जी इनिशियल माइनस कर दे बेटा, तो क्या हो जाएगा, हमारा डेल्टा ई आ जाएगा, एनर्जी आ जाएगा, चेंज इन एनर्जी आ जाएगा और वही कार्य के बराबर हो जाएगा। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपको रटा होना चाहिए, one upon two into B M into V square, half M V square होता है, जहां पे मास द्रव्यमान होता है और वी क्या होता है, वेलोसिटी होता है, वेग होता है। यहां पे, और ये काइनेटिक एनर्जी इनिशियल, यहां पे हाफ एम, यहां पे we final हो जाएगा और यहां पे वी क्या हो जाएगा, वी इनिशियल हो जाएगा।
बी इनिशियल रेस्ट में था तो आप तो ये कोई बच्चा भी बता देगा, अगर रेस्ट में है तो वेलोसिटी जीरो होगी, वेलोसिटी जीरो मास का जीरो से जीरो होगा, ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो इसका मतलब उत्तर केवल इससे आएगा, वन अपॉइंट टू कर दो, मास इसने दिया हुआ था चार का और वेलोसिटी फाइनली अचीव करता है पांच, यानी पांच गुणे पांच कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। आप देखो ये कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी उत्तर कितना आ जाएगा बेटा, उत्तर आ जाएगा आपका पचास। उत्तर कितना आ जाएगा, उत्तर पचास आ जाएगा। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? कितना आसान प्रश्न था, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग भी कमेंट करके बताते रहो, हाँ सर मुझे समझ में आ रहा है। मैं चाहता हूं कि आप लोग जिस ऊर्जा से, जिस इंथुजियाज्म से मैं पढ़ा रहा हूं, जो अपनेपन से मैं पढ़ा रहा हूं, वो अपनापन आप में दिखना चाहिए। कमेंट करके मुझे बताते रहो कि हाँ सर समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, क्योंकि अगर मैं आपको पढ़ाऊं, मैं अपना पूरा जो मेरे अंदर ज्ञान है आप में ना पिरो पाऊं तो मेरा पढ़ाना बेकार है। और अगर मैं आपको पढ़ा ले गया, समझा ले गया, अगर मैं आपका सिलेक्शन करा ले गया, मतलब मेरा पढ़ाना सार्थक हो गया, मैं पास हो गया, मैं आपके लिए कुछ कर पाया। तो मुझे बताते जरूर रहना बेटा कमेंट में, क्योंकि आपके कमेंट का ही सब कुछ है। हमारे जोश को, हमारे इस ऊर्जा को केवल आपके कमेंट और आपके सहयोग की जरूरत है। यहां पे मैथ्स का क्वेश्चन एक आया। एक चीज मैं आपको बता दूं कि एएलपी का या टेक्नीशियन का जो पिछली बार पेपर हुआ था सेक्शन वाइज नहीं था, कंबाइंड पचहत्तर क्वेश्चन थे, कभी हिंद, कभी रीजनिंग, कभी मैथ्स, कभी साइंस, कभी करंट अफेयर्स, कभी आपका जीके, ये मिक्स था। तो अभी फिर आपको वही मिलने वाला है, क्योंकि पचहत्तर क्वेश्चन एक घंटा मिलेगा, तो आपको स्पीड भी चाहिए। पिछली बार बच्चे पचहत्तर क्वेश्चन में निगेटिव होने के बावजूद भी अड़सठ अड़सठ सत्तर सत्तर नंबर लाए थे, अड़सठ अड़सठ सत्तर सत्तर क्या किए थे, क्वेश्चन सही किए थे निगेटिव हटाने के बाद में। तो इस बार भी चैलेंज बड़ा है, कट, जा, कट ऑफ तो ज्यादा जाएगा जाएगा, क्योंकि पिछली बार से वैकेंसी कम है, लेकिन मैं आपको इस लेवल पे तैयारी कराऊंगा, कितना भी हाई कट ऑफ कर दे आपका सिलेक्शन हो जाए, कुछ भी हो जाए। तो इसका उत्तर मुझे बता दो। दो पाइप हैं, एक ही समय में एक कार्य करने पर एक टंकी को क्रमशः तीन घंटे और चार घंटे में भर सकते हैं, जबकि एक तीसरी पाइप टंकी को आठ घंटे में खाली कर सकती है। तीन पाइप है, मैं मान लेता हूं ए है, ए कितने में भर रही है, तीन घंटे में भर रही है, बी कितने में भर रही है, बी चार घंटे में भर रही है, लेकिन जो सी पाइप है वो बेटा खाली कर रही है और कितने में कर रही है, आठ घंटे में खाली। तो ये ऋणात्मक कार्य कर रही है, निगेटिव कार्य कर रही है। हम टोटल वर्क निकालते हैं इसका एलसीएम लेके, इसका एलसीएम आएगा चौबीस, चौबीस बटे तीन आएगा आठ, चौबीस बटे चार आएगा छह, चौबीस बटे आठ आएगा तीन। ये सारी इसकी क्या है, कार्य क्षमता है। एफिशिएंसी ऑफ ए है, ये कार्य क्षमता बी का है, ये कार्य क्षमता किसका है, सी का है। लेकिन क्योंकि ये काम क्या कर रहा है, ऋणात्मक कर रहा है, ये पानी को बाहर निकाल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये माइनस की एफिशिएंसी हो जाएगी। अभी साथ में अगर काम करेंगे तो ये आठ छह चौदह पॉजिटिव का काम करेंगे, तीन एक घट जाएगा, कुल काम कितना बचेगा, ग्यारह। मतलब तीनों अगर काम करेंगे तो एक यूनिट टाइम में, एक यूनिट टाइम में ये किसकी बात कर रहा है, घंटे की बात कर रहा है, तो एक घंटे में तीनों मिलके ग्यारह ग्यारह भाग टंकी का भर देंगे, ग्यारह कार्य ये क्या कर लेंगे, कर लेंगे। टोटल है चौबीस। इसने बोला कि जब टंकी का एक बटे बारह भाग भरा हुआ था तब तीनों पाइपों को खोला गया, टंकी को पूरी तरह से, टंकी को पूरी तरह से भरने में कितना समय लगा। तो पूरी तरीके से भरने में समझना, अगर ये इसको भरना होता तो चौबीस बटे ग्यारह समय लगता, लेकिन एक बटे बारह पहले भरा था तो खाली कितना था, ग्यारह बटे बारह खाली था, तो वो कार्य कितना करेगा, ग्यारह बटे कार्य करेगा, ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा और बारह दूना चौबीस हो जाएगा, मतलब कितना समय लगेगा, दो घंटे का समय लगेगा। ए विकल्प सही हो जाएगा। बोलो हाँ या ना। क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा दो घंटे। थोड़ा स्लो बताऊं, यही तो मैं कह रहा हूं बेटा, कमेंट करके बताओ तो तब तो मैं समझूंगा, तो मैं थोड़ा सा स्लो बता दूंगा। तो ये क्या आ जाएगा, दो घंटा आ जाएगा। ये मैं पेपर सॉल्यूशन करवा रहा हूं, इसका एक एक तरीका अगर आपको यहां पे ना समझ में आए, आप बस ये देखो कि कितना बेहतरीन तरीके से सर बता रहे हैं। ये सब कुछ मैं आपको कोर्स में सिखाऊंगा। अभी आप ये उम्मीद मत रखना कि इसी क्लास में सारी तरीके मैं सीख लूं, नहीं, हो ही नहीं सकता। Learning is a gradual process. जितना आप पढ़ते जाओगे, आप पढ़ोगे, भूलोगे, फिर पढ़ोगे, फिर भूलोगे, आपका कॉन्फिडेंस लो होगा, लगेगा आप पढ़ रहे हो भूल रहे हो, आप पढ़ रहे हो आ ही नहीं रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा। बट ध्यान रखना, learning is a gradual process, धीरे धीरे करके ही आप सीखते हो। और Rome was not created in a day, Rome भी एक दिन में नहीं बना था, आपको भी सीखने में एक दो महीने लग जाएंगे। लेकिन ध्यान रहे, इसका जो पेपर प्रस्तावित है वो जून से अगस्त में, आपके पास चार से पांच महीने हैं, पर्याप्त समय है, पर्याप्त समय है, तो घबराना नहीं है। समझ में आ रहा है? अब ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, आप बताओ, इसमें कोई लॉजिक नहीं है, इसमें केवल आपका परसेप्शन है, या आपकी एनालिटिकल रीजनिंग है, या आपकी नॉन वर्बल रीजनिंग है, या आपका क्या है, बोल रहा है कि कौन सी आकृति में निहित है। इसमें क्या बोल रहा है, choose the correct figure containing the below figure. ये जो आपको दे रखा है, दिख रहा है आपको, ये जो आपको फिगर दे रहा है, इसमें से किस वाले फिगर में आपको दिख रहा है, किस वाले फिगर में आपको दिख रहा है, मुझे ये बता दो। मैं थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूं, अब मुझे बता दो, ये आपके ऑप्शन है, ये वाला जो फिगर है बेटा, ये किस वाले फिगर में आपको दिख रहा है, बता दो मुझे, बता दो मुझे किस वाले फिगर में दिख रहा है। जो ये वाला फिगर है आपका, ये आपको किस वाले फिगर में दिख रहा है, किसमें निहित दिख रहा है, जल्दी बताओ, जल्दी मुझे बता दो। कौन बताएगा इसका उत्तर, कौन देगा जल्दी से बता दो, इसका उत्तर कौन देगा जल्दी से बताएं। ये वाला फिगर किस वाले फिगर में निहित है, तो बी वाले में। वेरी गुड, किसने बताया, गाजीपुर न्यू, क्या नाम है आपका, वेरी गुड। तो यहां पे अगर देखें तो ये फिगर क्या है, ये फिगर ऐसे रॉड की तरह दिख रहा है। क्या यहां पे कोई कंप्लीटेड रॉड है? नहीं है। यहां पे देखा जाए तो ये गया, ये आया, ये आया, फिर ये आया, इसका मतलब ये फिगर इसमें छुपा हुआ है, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। लेकिन बी है कहां? बी है सी पे। बी कहां पे है? बी सी पे है। तो ऑप्शन कौन सा चूज करोगे? ऑप्शन सी चूज करोगे। ऑप्शन क्या सी चूज करोगे? सी चूज करोगे, क्योंकि यहां पे बी बैठा है। ऐसी गलतियां एग्जाम में नहीं करोगे, खा लो कसम अपने चाहने वालों की। नहीं सर, अगर ऐसे होगा तो मैं बहुत ध्यानपूर्वक इसे करूंगा, गलती नहीं करूंगा, क्योंकि आसान प्रश्न है, यही आपका सिलेक्शन करवाएंगे। इसे देखो, इसने एक जीके जीएस का क्वेश्चन पूछा। इसने पूछा क्या कि उड़ीसा अक्सर किसके, कौन से प्राकृतिक आपदाओं का सामना करता है। उड़ीसा कहां पे है? भारत के नक्शे में अगर देखोगे तो उड़ीसा की स्थिति यहां पे है। कहां है? वेस्ट बंगाल, उड़ीसा की स्थिति यहां पे है। और यहां पे आप देखो तो ये बे ऑफ बंगाल है, और बे ऑफ बंगाल में क्या होता है, सबसे ज्यादा जो साइक्लोन होते हैं, सबसे ज्यादा जो साइक्लोन होते हैं वो कहां पे आते हैं? सबसे ज्यादा साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में होता है। साइक्लोन का गढ़ बोला जाता है। साइक्लोन को ही क्या बोलते हैं हम लोग? साइक्लोन को ही बेटा बोलते हैं चक्रवात। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को चक्रवात बोलते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा चक्रवात। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा चक्रवात। वर्षा बेटा कोई प्राकृतिक आपदा नहीं है, वर्षा कोई प्राकृतिक आपदा नहीं है, बूंदाबांदी तो बिल्कुल नहीं हो सकता। हाँ, बहुत ज्यादा वर्षा हो जाए तब बात अलग है, लेकिन बहुत ज्यादा जो वर्षा होती है या मानसून जो चलता है इधर से चलता है और यहां से इधर जाता है, तो आप देखो बहुत ज्यादा अगर वर्षा होगी, सबसे ज्यादा वर्षा आपका चेरापूंजी रीजन में होता है, जो आपके ये नॉर्थ ईस्टर्न यहां पे जो होते हैं चेरापूंजी वगैरह रीजन में यहां पे होता है। तो उड़ीसा में बहुत ज्यादा वर्षा कभी बनती ही नहीं है, तो ये दोनों नहीं होंगे। और भूकंप जो होते हैं, भूकंप के पांच जोन हैं, वो आप देखते होंगे कि ये, ये जो आपका भुज है, ये ये भुज वाला जो आपका क्षेत्र है, दिल्ली वाला जो क्षेत्र है, नेपाल वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पे भूकंप ज्यादा आते हैं, उड़ीसा वाले क्षेत्र में भूकंप नहीं आता। तो इसका क्या हो जाएगा? इसका चक्रवात हो जाएगा। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसने रासायनिक संयोजन के दो महत्वपूर्ण नियम बनाकर रासायनिक विज्ञान की नींव रखी? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। रदरफोर्ड ने तो रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट किया था, जिन्होंने बोला था कि किसी एटम में एक न्यूक्लियस है और सारा मास वहां पे कंसंट्रेटेड है, तो ये नहीं होंगे। डेमोक्रिटस जो हैं ये ग्रीक फिलोसोफर साइंटिस्ट रहे हैं, ये भी नहीं होगा। जोसेफ एल प्राउस्ट नहीं, यहाँ पे एंटनी एल लेवाइजर इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा? एंटनी एल लेवाइजर हो जाएगा, इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, ये आपका अलजेब्रा का क्वेश्चन है। इसने बोला है क्या, three x square plus a x plus चार लिखा हुआ है। इसे बोला जा रहा है x minus पांच से क्या किया जाए, डिवाइड किया जाए। तो अगर ये पूर्णता विभाज्य हो जाए, मतलब कि डिविजिबल है, ये क्या है, कंप्लीटली डिविजिबल है, पूर्णता विभाज्य हो जाए, तो आपसे क्या पूछ रहा है, ए की वैल्यू क्या होगी, ए की वैल्यू क्या होगी, कोई मुझे बताओगे? इसमें ए की वैल्यू क्या होगी, कौन मुझे बताएगा इसमें ए की वैल्यू क्या होगी, जल्दी से कौन मुझे बताएगा? ये क्या हो गया भाई, ये क्या हो गया, चलो कोई बात नहीं, हाँ ओपन होने दीजिए सर, चलिए ओपन होने दीजिए, मैं आपको दोबारा से करा दे रहा हूं। बताएं, इसमें ए की वैल्यू आपसे पूछ रहा है, एक बार ओपन हो जाए मैं आपको करवा दे रहा हूं, ठीक है। हाँ थोड़ा सा समय दे दीजिए, बस थोड़ा सा, थोड़ा सा समय दे दीजिए। तो ये जो क्वेश्चन आपका अभी था, ये आपके किसके था, ये क्वेश्चन आपका फैक्टराइजेशन का क्वेश्चन, ये बोल सकते हो फैक्टर थ्योरम का क्वेश्चन था, जहां पे क्या बोलता है कि जो एफ एक्स होता है वो अगर एफ ऑफ ए से कंप्लीटली डिविजिबल है तो जो एफ ऑफ ए होता है वो उसका क्या होता है, उसका फैक्टर होता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग फैक्टर थ्योरम बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं बेटा, इसी को हम लोग फैक्टर थ्योरम बोलते हैं। एक बार मैं आपकी, हाँ चल मैं एक बार आपका पीपीटी यहां पे ले लेता हूं, जो क्वेश्चंस थे देख लेता हूं कहां पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये किस पे होता है, ये फैक्टर थ्योरम पे होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस पे फैक्टर थ्योरम के आधार पे इसका क्या कर देंगे, उत्तर लगा देंगे। आते हैं किस क्वेश्चन पे थे हम लोग, हम लोग थे, हाँ हम लोग किस पे थे, इस वाले क्वेश्चन पे थे। तो अगर इस वाले क्वेश्चन की बात किया जाए, इस वाले क्वेश्चन की बात किया जाए तो यहां पे हम लोग देखते हैं ये क्या हो जाएगा। मैंने बोला कि ये थ्री एक्स स्क्वायर है, ये क्या है, ये थ्री एक्स स्क्वायर, ये क्या दिया हुआ है, ये थ्री एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, प्लस ए एक्स दिया हुआ है, प्लस चार है। ये इसे हम क्या बोलते हैं, इसे एफ एक्स बोलते हैं। अगर एफ एक्स बराबर ये है और ये एफ ऑफ ए से कंप्लीटली डिविजिबल है तो हम बोलते हैं f of a f of x का क्या है, फैक्टर है। यानी जो एफ ऑफ ए होगा ये क्या होगा, यहां पे क्या दिया हुआ है, एक्स माइनस पांच, एफ ऑफ ए क्या होगा, जीरो होगा। अगर एफ ऑफ ए क्या हो जाएगा, यहां पे जीरो हो जाएगा। अगर ये कंप्लीटली डिविजिबल है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, इसकी वैल्यू जीरो हो जाती है। यानी यानी x माइनस पांच की जो वैल्यू हो जाएगी वो जीरो हो जाएगी, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू यहाँ पे पांच हो जाएगी। यहाँ पे क्या दिया है, x की वैल्यू पांच। अगर x की वैल्यू पांच यहाँ पे रख दिया जाए, x की वैल्यू पांच यहाँ पे रख दिया जाए तो क्या हो जाएगा, ये तीन गुणे पांच स्क्वायर यानी पच्चीस हो जाएगा। यहाँ पे प्लस ए इंटू पांच हो जाएगा, पांच ए हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। पच्चीस तिया पचहत्तर चार उन्यासी प्लस पांच ए हो जाएगा और इसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ये भी जीरो हो जाएगी। फाइव ए बराबर क्या हो जाएगा, माइनस सेवेंटी नाइन, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, minus seventy nine by five. पांच दूनी पांच इक्कम पांच जाएगा उनतीस जाएगा, पांच इक्कम पांच जाएगा तो उनतीस जाएगा, पचास पच्चीस जाएगा, चालीस पांच अट्ठे चालीस, माइनस पंद्रह दशमलव आठ क्या आ जाएगा, माइनस पंद्रह दशमलव आठ, इसका सी विकल्प सही हो जाएगा।
हिंदी में बताएं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, माइनस पंद्रह दशमलव क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो फैक्टर थ्योरम जो आपका क्या होता है, जो गुणनखंड प्रमेय होता है, कहता है अगर एफ एक्स दिया हुआ है और अगर एफ ए इसका फैक्टर है या एफ ऑफ ए क्या हो जाएगा, एफ ऑफ ए इसका फैक्टर है, तो एफ ऑफ ए बराबर क्या हो जाता है, एफ ऑफ ए बराबर जीरो हो जाता है, और जो ए की वैल्यू हो जाएगी वो एफ ऑफ ए को जीरो रखने पे मिल जाएगी, यानी x minus पाँच को जीरो रखने पे हमें क्या मिल गया, x बराबर पाँच मिल गया। यही तो इसका क्या है, यही थ्योरम है, इसे हम लोग फैक्टर प्रमेय बोलते हैं। ठीक है, आगे देख लेते हैं। अब इसका उत्तर कौन बताएगा, इसका उत्तर आप बताओगे, इसका उत्तर आप बताओगे, क्योंकि इसमें आपको कोई कॉन्सेप्ट नहीं जानना है, केवल आपको बताना है कि ये वाली आकृति किसमें निहित है। मैं जूम कर दे रहा हूं, क्या आपको ये वाली आकृति निम्नलिखित में से किसी में, निम्नलिखित में से किसी में निहित दिख रही है, तो मुझे बता दीजिए। क्या ये वाली आकृति किसी में आपको दिख रही है कि उसमें लगी हुई है, जल्दी से मुझे बता दें। तो ये आप देखो, ये अगर आप देखो तो ये क्या है, ये कुछ ऐसा है, यानी कि ए, ये लाइन तो हमें हर जगह मिल रही है, फिर हमें ये वाली लाइन, ये वाली लाइन तो आपको हर जगह मिल रही है, यहां पे भी ये वाली लाइन मिल रही है, लेकिन आपको कुछ ऐसा मिलना चाहिए कि आप यहां से यहां आओ, यहां से यहां आ जाओ, यहां पे नहीं है, लेकिन अगर यहां पे देखो, यहां से यहां गए, यहां से यहां गए, ये आए, ये आए, फिर ये आए, और बीच में ये भी आ गया, यानी कि ये वाला इसमें निहित है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर बी वाला हो जाएगा। और बी वाला कहां बैठा है बेटा, बी वाला बी में बैठा है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर बी हो जाएगा। बहुत बढ़िया नीता जी, इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर बी हो जाएगा। तो अगर ऐसे प्रश्न आएंगे तब तो कर ले जाओगे ना, ऐसे प्रश्न आएंगे तब तो दिक्कत नहीं होगी। हाँ, जो मैथ्स के प्रश्न है वहां पे दिक्कत होगी, तो मैं हूं आपके लिए, मैं खुद ही आपको पूरी मैथ्स पढ़ाऊंगा, मैं खुद ही आपको कई सारे इंजीनियरिंग वाले पार्ट को पढ़ाऊंगा, तो आपको चिंता तो बिल्कुल करनी ही नहीं है, बिल्कुल नहीं चिंता करनी है, इस बात को ध्यान देना बेटा। ठीक है, निम्नलिखित को हल कीजिए, सॉल्व द फॉलोइंग, माइनस एक बटे चार गुणे माइनस पैंतालीस माइनस माइनस छियानवे डिवाइडेड बाई माइनस का बत्तीस। यह आपके सिलेबस में एक टॉपिक है बॉडमास, बॉडमास पे संबंधित प्रश्न है। बॉडमास क्या कहता है, बॉडमास कहता है बेटा कि आपका जो अगर कोई ऐसे क्वेश्चन को करोगे तो सबसे पहले आप किसे हल करोगे, ब्रैकेट को, फिर ऑफ मतलब मल्टीप्लिकेशन, फिर डिवीजन करोगे, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्सट्रैक्शन। मतलब पहले ब्रैकेट हटाओगे, उसके बाद गुणा करोगे ऑफ वाला, उसके बाद भाग दोगे, फिर गुणा करोगे, फिर जोड़ोगे, फिर घटाओगे। तो सबसे पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट में भी सबसे पहले बड़ा वाला ब्रैकेट, फिर उसके बाद ये वाला ब्रैकेट और सबसे अंत में ये वाला ब्रैकेट। तो बड़ा वाला ब्रैकेट तो है नहीं, मिडिल वाला ब्रैकेट है, तो मिडिल वाले ब्रैकेट में अंतर आए, तो अगर अंदर आएंगे माइनस पैंतालीस माइनस छियानवे, ये माइनस माइनस छियानवे और माइनस बत्तीस। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले माइनस छियानवे माइनस बत्तीस कर देंगे, तो माइनस छियानवे और माइनस बत्तीस कर देंगे, माइनस से माइनस कट जाएगा, बत्तीस गुणे तीन बार जाएगा, बत्तीस गुणे तीन बार जाएगा, लेकिन एक माइनस बाहर और लगा हुआ है, तो ये माइनस पैंतालीस माइनस तीन हो जाएगा, और ये ब्रैकेट कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, यानी ये माइनस का अड़तालीस हो जाएगा। ये माइनस का अड़तालीस है गुणे माइनस का एक बटे चार है तो ये चार चार बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी प्लस का बारह आ जाएगा, ए विकल्प हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए विकल्प हो जाएगा। बहुत उम्दा, इसका हम क्या कर देंगे, ए विकल्प लगा देंगे। ये बॉडमास पे लगता है, इसका बता दो। विज्ञान का प्रश्न है, दर्पण से प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है। आधी चीजें तो मैं आपको आज ही कवर करा दूंगा, बाकी क्लास में तो पढ़ते ही रहेंगे, बट आधी चीज आप ही समझ जाओगे जहां से आपके प्रश्न बनते हैं। ये क्या है, यदि आप एक दर्पण में देखते हैं तो आप पाते हैं कि प्रतिबिंब आपका जो परावर्तन है आपसे छोटा है, तो उस दर्पण का प्रकार क्या है। ध्यान देना कि हमें छोटी वस्तुओं को देखने की जरूरत कहां पे होती है, हमें छोटी वस्तुओं को देखने की जरूरत कहां पे होती है। यह आपका ऑब्जेक्ट है, यहां से एक रे जाएगी, अगर पैरेलल होगी तो कहां से जाएगी, ये फोकस से होगी। ये कहां से गुजरेगी, ये फोकस से गुजरेगी। और अगर हम, अगर हम क्या करें, अगर हम ये तो क्या हो गई, इसकी पैरेलल हो गई। यहां से अगर ये क्या करे, यहां से अगर इधर जाएगी तो ये क्या होगी, ये इधर रिफ्लेक्ट हो जाएगी, यानी ये पीछे जाएगी, यहां पे दिखेगी। इसका मतलब ये जो मिरर के पीछे बनती है ये क्या बनती है, ये आभासी बनती है। क्या बनती है, आभासी बनती है, जिसे हम लोग इंग्लिश में वर्चुअल बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं, वर्चुअल बोलते हैं। प्लस ये इरेक्ट भी बन रही है, क्या बन रही है, इरेक्ट भी बन रही है। कई सारे केसेस में इन्वर्टेड बनती है, बट इरेक्ट बन रही है और ये छोटी बन रही है। तो छोटी आपको कहां पे मिलेगा, छोटी जो इमेज मिलेगी वो ये किस प्रकार का मिरर है, ये कॉन्वेक्स मिरर है। किस प्रकार का है, कॉन्वेक्स है, जिसे हम लोग उत्तल दर्पण बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग, उत्तल दर्पण बोलते हैं। ये कहां पे लगता है, जो आपकी गाड़ी होती है, गाड़ी का जो साइड मिरर होता है, गाड़ी का साइड मिरर है, क्योंकि बड़ी बड़ी गाड़ी है, बड़ी बड़ी गाड़ी है, आपको छोटे से मिरर में देखना है तो किस प्रकार का मिरर चाहिए, उत्तल चाहिए। इस बात को आप समझिएगा, गाड़ी तो बहुत बड़ी है, अब सोचो अगर ऐसा मिरर लगा दिया जाए जिसमें ऑब्जेक्ट से बड़ा इमेज बने, तो आपका मिरर इतना बड़ा है, गाड़ी इतनी बड़ी है, अब पता लगे वो भी शीशे में और बड़ा दिखाई देगा, तो आपको पता ही नहीं चलेगा पीछे एक ट्रक आ रहा है कि दस ट्रक आ रहा है, आके पीछे ठोक देगा खट से। तो इसलिए क्या लगाया जाता है कॉनकेव मिरर, कि छोटे से शीशे में ज्यादा गाड़ी दिख जाए, मतलब सारी गाड़ियां छोटी छोटी दिखेंगी तब तो आपको ज्यादा दिखेंगी, तो साइड मिरर में। जबकि जो कॉन, जबकि जो कॉनकेव होता है, जो कॉनकेव मिरर होता है, कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर हम किसे बोलते हैं, इसको बोलते हैं। ये जो इधर इसकी पॉलिशिंग होती है, ठीक है, यहां पे ऑब्जेक्ट यहां पे रखा होगा, ये कैसा बनाता है, ये आपका रियल इमेज बनाता है, ये आपका रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है, ठीक है। यहां पे कई ज्यादातर केस में कई क्या बनाता है, ये आपका इरेक्ट भी बनाता है, लेकिन इसमें वस्तु क्या दिखती है, इनलार्ज्ड दिखती है, बड़ी दिखती है। यहां पे क्या दिखती है, वस्तु का साइज बड़ा होता है, तभी जो डेंटिस्ट होते हैं आपके अंदर दांतों को बड़ा बड़ा देखना चाहते हैं तो वो क्या देखते हैं, वो कॉनकेव मिरर यूज करते हैं। ऐसे ही जो आपके जो घड़ी वड़ी में काम करते हैं, या आप बोल सकते हो कि जहां पे भी जो सेविंग वाला जो शीशा होता है वो क्या होता है, वो कॉनकेव होता है। और गाड़ी के साइड में क्या होता है, कॉन्वेक्स होता है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग अवतल बोलते हैं। जबकि जो प्लेन मिरर होता है, जो प्लेन मिरर होता है, प्लेन मिरर ऐसे होता है, इसमें जितनी ऑब्जेक्ट की साइज होती है उतनी ही इमेज की, जितना वस्तु की साइज होगी उतने ही उसके प्रतिबिंब की होगी, उतनी ही ऊंचाई होगी। एच भी बराबर होता है, यहाँ पे एच भी बराबर होता है और यहाँ से डिस्टेंस भी क्या होती है, बराबर होती है, डिस्टेंस भी बराबर होती है। ये हमारा क्या होता है, प्लेन मिरर होता है, इसे समतल दर्पण बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा उत्तल दर्पण। आगे देखते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह को देख लो, प्रश्न संख्या पंद्रह को देख लो, इसका उत्तर बता दो। क्या बोला, एक कंप्यूटर गेम में एक बिल्डर, एक कंप्यूटर गेम की बात कर रहा है, कंप्यूटर का प्रश्न नहीं है, मैथ्स का प्रश्न है, केवल भाषा में आपको कंफ्यूज किया गया है। क्या बोल रहा है, एक कंप्यूटर गेम में एक बिल्डर एक दीवार का निर्माण कितने घंटों में कर रहा है, दस घंटे में कर रहा है, और जबकि एक विध्वंसक जो है ऐसी दीवार को चौदह घंटे में क्या कर रहा है, पूरी तरह से ध्वस्त कर देता है। बिल्डर और विध्वंसक दोनों पहले एक साथ काम करते हैं, लेकिन सात घंटे के बाद विध्वंसक को निकाल दिया जाता है। दीवार को बनाने में लगा कुल समय कितना है, क्या पूछ रहा है, कुल समय कितना है ये आपसे पूछ रहा है। आप ये देखो कि भाई दो लोग हैं, एक पॉजिटिव काम कर रहा है, एक निगेटिव काम कर रहा है, एक दस घंटे में कर ले रहा है, एक चौदह घंटे में कर ले रहा है, यही तो कर रहा है, एक इतने में दस घंटे में कर ले रहा है और क्या कर रहा है ये चौदह घंटे में कर ले रहा है। अब बोला है कि दोनों एक साथ शुरू में काम करते हैं, but after seven hours the destroyer was taken out. तो अगर इसका हम कुल कार्य देखें, इसका एलसीएम लेते हैं, चौदह और दस का एलसीएम आएगा सत्तर, सत्तर बटे दस आएगा सात, सत्तर बटे चौदह आएगा चौदह पच्चीस सत्तर। ये माइनस का काम करेगा, दोनों मिलके काम करेंगे तो सात में से पांच जाएगी, दो ही काम होगा। यानी कि ये एक घंटे में, एक घंटे में दो काम कर रहे हैं, एक घंटे में कितना काम कर रहे हैं, दो काम कर रहे हैं। कितना काम कर लिए होंगे अगर सात किए होंगे, क्योंकि इन्होंने बोला कि सात घंटे तो लगातार काम करते हैं, तो अगर सात घंटे लगातार काम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो गुणे सात हो जाएगा, चौदह काम हो जाएगा। चौदह काम तो इन्होंने सात घंटे में कर लिया, लेकिन अब विध्वंसक चला गया, काम था सत्तर, तो सत्तर में से अगर चौदह काम हो गया तो छप्पन काम बचा। इस छप्पन काम को कौन करेगा, जो बना रहा है, यानी यही करेगा। सात के एफिशिएंसी करेगा, मतलब इसे आठ घंटा और लगेगा। तो पहले सात घंटा लगा और बाद में आठ घंटा लगा, टोटल कितना लगा, सात प्लस आठ, यानी कि टोटल कितना लगा, पंद्रह घंटे आपका उत्तर लगा, पंद्रह घंटे आपका टोटल समय लगा। लेफ्ट में दिख नहीं रहा है, अच्छा ये लो, अभी दिख रहा है बेटा, अभी दिख रहा है, तो टोटल क्या हो जाएगा, टोटल 15 घंटे हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टोटल 15 घंटे। तो ऐसे क्वेश्चन को टाइम एंड वर्क, ये जो चैप्टर है ये आपका टाइम एंड वर्क से, और आप इस पेपर में देख रहे होगे तो टाइम एंड वर्क के ही दो तीन क्वेश्चन अभी तक आपको मिल गए। तो ये थोड़ा सा रैंडम रहता है, आपको ये नहीं पता है जब मल्टीपल शिफ्ट में होते हैं तो किस प्रकार से आपके किस शिफ्ट में आ जाए, क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में जरूरी नहीं कि एक ही जैसा पेपर हो, बट फिर भी हम लोग ऐसे पढ़ेंगे कि हम सारे ही पोर्शन को बराबर पढ़ें, क्या पता कि आपके किस पोर्शन से कौन सा क्वेश्चन ज्यादा पूछ लिया जाए। आगे देखते हैं, इस क्वेश्चन को देखो, कह रहे कि वृत्त पर एक दूसरे पर 75 डिग्री का कोण पर झुकी हुई स्पर्श रेखाओं की एक जोड़ी खींचने के लिए, है ना, एक जोड़ी खींचने के लिए क्या किया जा रहा है, आवश्यक है कि स्पर्श रेखाओं को वृत्त को उन दो त्रिज्याओं के अंतिम बिंदु पर खींचे जाएं, उनके बीच कोण क्या होगा। ये आपसे ये पूछ रहा है कि एक यहाँ पे एक टेंजेंट यहाँ खींचा गया, एक टेंजेंट यहाँ खींचा गया, और अगर इसके बीच का जो कोण दिया हुआ है ये 75 डिग्री अगर यहाँ पे दिया गया हुआ है तो बोल रहा है ये सेंटर है ये, और ये अगर हो जाएगा तो आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पे कोण क्या बनेगा, यहाँ पे कोण क्या बनेगा आपसे ये पूछ रहा है, आपसे कोण क्या बनेगा। ये थोड़ा सा इसे सही बना दूं, हाँ, ये ये आपसे क्या पूछ रहा है, कोण क्या बनेगा। सपोज करो ये है और ये है, ये थोड़ा सा झुक गया यहाँ पे आएगा, ये सेंटर है तो ये होगा, ये ये ऐसे, ये वाला कोण आपसे पूछ रहा है। सेंटर पे कोई चीज अगर सर्कल पे गिरती है तो यहाँ पे 90 डिग्री बनता है, ये भी 90, तो ये 90 90 180 हो गया। और अगर इसे ए बोल दी, इसे बी बोल दी, इसे ओ बोल दी, इसे सी बोल दी, तो A B O C quadrilateral है, यानी कि 360 होगा। ये 90 90 180 है तो 75 प्लस ओ बराबर क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा। 75 प्लस ओ बराबर क्या हो जाएगा, 180 हो जाएगा, यानी ओ बराबर क्या हो जाएगा, ओ 180 माइनस 75 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 105 डिग्री। कितना हो जाएगा, 105 डिग्री। इसका जवाब डी विकल्प हो जाएगा। इसका जवाब क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा, इसका जवाब हो जाएगा डी। अभी क्लियर हो गया, इसका क्या हो जाएगा, इसका डी हो जाएगा। क्लियर हो गई बात, यहां तक समझ में आ रहा है। आगे बढ़ लिया जाए, आगे बढ़ लिया जाए भाई। 75 क्वेश्चन टोटल हमें करनी है। ट्रिग्नोमेट्री के भी क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन आसान क्वेश्चन पूछता है, ये मैं आपको बता दे रहा हूं, अगर आपको समस्या हो रही देख लो आप कैसे होगा। केवल यहां पे दिया हुआ है cot four theta, cot four theta plus cot square theta बराबर तीन दिया हुआ है। आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे पूछ रहा है cosec four theta minus cosec square theta. ध्यान देना, अगर कॉट और कॉसेक का सिंपली प्लस माइनस में दिया है तो इसकी वैल्यू भी तीन होगी। ये मैं आपको आगे बता भी दूंगा, लेकिन आपको बस हिंट दे रहा हूं कैसे सॉल्व करोगे। अगर इसे आप क्या करो, यहां से कॉट स्क्वायर थीटा को आप बाहर ले लो, कॉट स्क्वायर थीटा को बाहर ले लो, तो ये क्या बचेगा, one plus cot square theta बनेगा। और कॉट स्क्वायर थीटा होता है cos square theta upon sine square theta, और sine square theta cos square, इसे हम लोग क्या लिखेंगे, cot square theta ये हो जाएगा sine square theta plus cos square theta upon क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। ये आप अगर इसे बदलोगे, इसकी वैल्यू वन होती है, यानी ये लिखा क्या है, ये लिखा है कॉट, कॉस अपॉन साइन, नीचे साइन आएगा, यहां पे साइन आएगा, ये साइन आएगा, ध्यान देना, साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो ये ये अगर आप इसे सॉल्व करो, यहां पे अगर मैं लिख दूं तो ये आपका क्या आएगा, कॉट स्क्वायर थीटा और इंटू क्या आएगा, इंटू कॉसेक स्क्वायर थीटा। यहीं पे सेम चीज आप बनाओगे तो कॉसेक स्क्वायर थीटा को आप क्या कर लो, इसको देखो, कॉसेक स्क्वायर थीटा को बाहर ले लो तो क्या आ जाएगा, cosec square theta minus one आएगा, और ये कॉट की वैल्यू होती है cosec square theta into cot square theta. ये भी वही लिखा है, ये भी वही लिखा है, ये दोनों सेम चीजें लिखी हैं, इसका मतलब दोनों की वैल्यू सेम होगी, तो उत्तर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर तीन हो जाएगा। तो अगर इस पेयर में लिखा है तो जब आप अभ्यास कर लोगे, जैसे कॉसेक का माइनस वाला पेयर दिखेगा, आंसर आपका सेम हो जाएगा। इसे मैं आपको एक एक चीज याद करा दूंगा, बिल्कुल परेशान मत हो। इस चीज को उत्तर देखो, यहां पे इसे मुझे कौन बताएगा, जल्दी से बता दो। इसका उत्तर आप लोग दोगे, इसका मुझे उत्तर आप लोग दोगे, इसका उत्तर क्या होगा जल्दी से बता दो। क्या बोल रहा है, मध्य प्रदेश उसी तरह से हीरे से संबंधित है जैसे कर्नाटक है। मध्य प्रदेश में क्या होता है, हीरा होता है। कर्नाटक में क्या होता है, कर्नाटक में गोल्ड होता है। आपने केजीएफ का नाम सुना होगा, केजीएफ का नाम शायद ही कोई ना सुना हो। केजीएफ क्या होता है, केजीएफ होता है कोलार गोल्ड फील्ड, यही तो होता है, कोलार गोल्ड फील्ड होता है। ये कहां पे है, ये कर्नाटक में है। कहां पे है, कर्नाटक रीजन में है। तो क्या हो जाएगा, सोना हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर सोना हो जाएगा। ये आपका डीआई का क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था, अभी मैं यहाँ पे हल नहीं करवा रहा हूं, काफी आपका टाइम जाएगा इस कारण से, बट आपको मैं बता दे रहा हूं, चलो करा ही दे रहा हूं। क्वेश्चन क्या पूछा है, समझो कि दिए गए आंकड़ों के आधार पर आपको दिख रहा है जनवरी 2017 की तुलना में अप्रैल 2017 में बाइक के अलावा वाहनों के पंजीकरण में वृद्धि आपसे पूछ रहा है। जानकारी क्या दिया है कि जानकारी एक्स कोई शहर है जिसमें 6 महीने 2017 के बाइक और कुल वाहन के पंजीकरण को दर्शाता है। चार्ट में पहली संख्या बाइक है, पहला वाला जो डंडा रेखा है ये क्या है, बाइक का है, और दूसरा वाला कुल है। तो आप ऐसे देखो, अगर यहां पे बाइक कितना है, यहां पे 21, ये 21 है और ये कितना है 27। तो अगर 27 कुल वाहन है, 21 बाइक है, तो अन्य वाहन कितने हो जाएंगे, 27 माइनस इक्कीस छह हो जाएगा। और अप्रैल में पूछा है, अप्रैल में पूछा है तो अप्रैल में यहां पे कुल वाहन 35 है और बाइक कितनी है 20, तो अन्य वाहन कितने हो जाएंगे 15, यानी अन्य वाहन हो जाएंगे 15। तो पंद्रह, छह से 15 आने में कितना अंतर है 9 का, यानी सब हजार में है, तो उत्तर क्या हो जाएगा 9000 हो जाएगा। उत्तर क्या हो जाएगा 9000 हो जाएगा। आसान प्रश्न इसका डीआई का था, बहुत कठिन नहीं पूछता। ये देखो एल्जेब्रिक आइडेंटिटी का कितना बढ़िया क्वेश्चन पूछा। इसने बोला कि यदि a plus B plus C, क्या बोला, अगर a plus B plus C अगर बराबर जीरो हो तो a cube plus B cube plus C cube का स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, ये आपसे पूछ रहा है। A cube plus B cube plus C cube की स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी। अगर a plus B plus C बराबर जीरो होता है तो ध्यान देना ये क्या होता है, a cube plus B cube plus C cube बराबर क्या होता है, थ्री ए बी सी होता है। क्योंकि a cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। इसका फॉर्मूला आ जाएगा। तो अगर इसकी वैल्यू ए बी सी कर दिया जाए तो A B C three A B C कर दिया जाए, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री ए बी सी हो जाएगी। इसका स्क्वायर कर दिया जाए तो nine A square B square C square हो जाएगा। सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, कहां पे विकल्प दिया है, बी विकल्प हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर बी हो जाएगा। तो क्वेश्चन आपको लग रहा होगा कि यार बहुत कठिन कठिन पूछ रहा है, बट हर चैप्टर के बिल्कुल बेसिक से पूछा है और आपने लिखा भी है कि आपके टेंथ स्टैंडर्ड का पूछा जाएगा। टेंथ स्टैंडर्ड मतलब कोई लेवल नहीं होता, बहुत ही आसान पूछा जाता है। तो भैया क्लास अगर समझ में पसंद में आ रही हो तो प्लीज लाइक और शेयर अवश्य करते रहो ताकि मेरा भी जोश बढ़ता रहे। आपको 21वें प्रश्न को करवा रहे हैं, इसमें आपका कथन और कारण पे भी प्रश्न रीजनिंग में पूछा जाता है, जिसे करना बहुत आसान होता है। आशीष सर आपको रीजनिंग पढ़ा रहे होंगे कोर्स में और बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझाएंगे कथन कारण के क्वेश्चन हमें किस प्रकार से करना है। इसने क्या बोला है कि जो क्या है कथन जो है, धूम्रपान करना कानून के तहत अपराध है। क्या बोला है, smoke is injurious to others health in the public places. यही बोला है। क्या बोला है, बोला है कि यहां से इंग्लिश यहां पे शुरू है। एजम्पशन आर्गुमेंट जो है, public smoking is an offence under the law. सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान करना कानून के तहत अपराध है। धारणाएं क्या है, पहली धारणा है धूम्रपान करने वाले व्यक्ति के स्वास्थ्य के लिए धूम्रपान हानिकारक होता है। ये तो सही बात है भाई, है तो सही बात, लेकिन इस तर्क में ये धारणाएं नहीं है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान दूसरों के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है क्योंकि ये क्योंकि ये दूसरों के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, इस कारण से क्या हो जाएगा, इस कारण से ये इंप्लिसिट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, एक और दो दोनों निहित नहीं, ना तो एक ये भी नहीं, केवल धारणा दो, यानी कि इसका क्या हो जाएगा, सी विकल्प हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा, सी विकल्प से हो जाएगा। इस प्रश्न को देखो, आपसे अल्फाबेटिकल सीरीज में क्वेश्चन पूछता है। यहां पे ए सी टी है, यहां पे ई जी जी है, यहां पे I N के है। अगर आप देखोगे तो ए ई आई या ए ई आई ओ यू, ये सब क्या होते हैं, ये सब अल्फाबेट होते हैं। ए आ गया, ई आ गया, आई आ गया, अगला कौन सा आएगा, अगला ओ आएगा क्या, तो ओ से शुरुआत होने वाला ओल्ड है। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर ओल्ड हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने योग गुरु रामदेव बाबा को और आयुर्वेद का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? क्योंकि ये पिछली बार का करंट का क्वेश्चन था, अभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, तब हरियाणा था, तो इसे आगे बढ़ जाते हैं। इसमें फिर से रीजनिंग के कथन कारण वाला क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि लोग सोचते हैं कि सरकार को कर देना एक बोझ और व्यर्थ है, इसलिए वे कर का भुगतान करने से बचते हैं या तुरंत कर का भुगतान नहीं करते। ये क्या है? ये आपका आर्गुमेंट है। धारणाएं क्या है? धारणाएं बोल रहा है कि सरकार को लोगों में जागरूकता पैदा करनी चाहिए कि कर का भुगतान करने से राष्ट्र निर्माण में मदद मिलती है। यह सही है। कर बढ़ाया जाना चाहिए ताकि अधिक धन एकत्र हो। यहां पे दूसरा इंप्लिसिट नहीं है तो क्या हो जाएगा? केवल निष्कर्ष एक इसमें क्या करेगा? अनुसरण करेगा। क्या करेगा? निष्कर्ष एक इसमें अनुसरण करेगा। आगे देखते हैं, खाद्य पदार्थों में विकृत गंधिता जो रैंसिडिटी होता है बेटा, उसका मुख्य कारण क्या होता है? आप ध्यान देना कि जो मुख्य कारण होता है वो ऑक्सीडेशन होता है। क्यों? ऑक्सीडेशन में एक गैस होती है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ये गैस बहुत ही क्रियाशील होती है, ये गैस बहुत ही क्रियाशील होती है जो तत्व से क्या करती है, रिएक्ट करके उनको ऑक्सीडाइज कर देती है, जिससे दुर्गंध आने लगती है या विकृत गंधिता हो जाती है। इसीलिए जब आप लोग देखते होंगे कि जो चिप्स का पेपर, चिप्स की पैकेट होती है या फिर कोई अन्य खाद्य सामग्री होती है, उसे, उसे क्या करने के लिए, बचाने के लिए, उसे बचाने के लिए उसमें किसका नाइट्रोजन या फिर क्या हीलियम की गैस की जाती है ताकि उसका ऑक्सीडेशन ना हो पाए, है ना। चिप्स के बचाव के लिए क्या किया जाता है? चिप्स के बचाव के लिए क्या किया जाता है? नाइट्रोजन या हीलियम, क्योंकि ये अक्रिय गैसें होती हैं, इनसे क्या होता है, इनसे जो प्रोडक्ट होता है वो बचा रहता है। चिप्स की पन्नी जो फूली हुई होती है, खोलने पे गैस निकलती है, वो क्या होती है? नाइट्रोजन या हीलियम होती है। ठीक है, आगे देख लेते हैं। इसको बता दो, अब ये प्रश्न आप करोगे, ये वाला प्रश्न कौन करेगा? इसका उत्तर आप दोगे। इसका उत्तर कौन देगा बेटा? इसका उत्तर आप दोगे। दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति की सही जल छवि है? इसका उत्तर आप दोगे। दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति की सही जल छवि है? अच्छा, कितने बच्चे चाह रहे हो कि मैं जितने भी पेपर है सारे पेपर मैं आपको डिस्कस करवा दूं? कितने बच्चे चाह रहे हो कि सारा पेपर मैं आपको डिस्कस करवा दूं पिछले बार का, ताकि आप एक प्लेलिस्ट में एक जगह सब कुछ प्राप्त कर लो। आपकी हाँ रहेगी, आपका स्नेह रहेगा, आपका विश्वास रहेगा, तभी मैं कराऊंगा, अन्यथा मैं यही केवल कराऊंगा। मुझे बता देना। तो मैं एक एक दिन आपका एक एक पेपर करा दूंगा। जैसे आपका 15-20 पेपर होंगे, मैं 15-20 दिन में आपको ये सब कुछ करा दूंगा।
समझ में आ रहा है? सेशन से फायदा मिल रहा है, मजा आ रहा है ना कि किस प्रकार से करना है, तो वेरी गुड, ठीक है। अगर आप लोग राजी हो, जो बच्चे बाद में ये वीडियो देखें वो भी मुझे कमेंट करके बताएं कि कितने लोग ऐसे बच्चे चाह रहे हैं कि मैं इसको पूरा करा दूं। इसका उत्तर बता दूं, यहां पे क्या दिया हुआ है, यहां पे वाटर इमेज दिया। वाटर इमेज में अगर ऑब्जेक्ट यहां रखा होता है तो यहां पे ऑब्जेक्ट है तो नीचे क्या होता है, नीचे उसकी इमेज बनती है, नीचे उसकी क्या बनती है, इमेज बनती है। इसमें भी हम लोग क्या देखते हैं, इसमें मान के चलो ये मिरर है तो मिरर को आप कैसे रख देते हो, मिरर को आप इस प्रकार से रख देते हो, ठीक है। तो इसे देखते हैं क्या होगा। अब देखो अगर ये ऐसे बना है, ये फिगर ऐसे बना है, अगर यहां पे हम क्या लगा दें, यहां पे एक मिरर लगा दें तो भाई ये डब्बा है, ये भी डब्बा होगा, ये इस कोने से है तो ये स्टार्ट इस कोने से होगा, स्टार्ट तो इस कोने से हो रहा है लेकिन यहां पे एक डॉट है तो ये नहीं होगा, ये तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि इसका वाटर इमेज बनेगा। भाई अगर कोई चीज ऐसा है तो इसका जो वाटर इमेज बनेगा वो ऐसा बनेगा। बात समझ में आ रही है, जैसे ऊपर से नीचे की तरफ। तो अगर ये ऊपर है तो ये नीचे से जाना चाहिए, ये सही है, ये भी सही है, लेकिन इन दोनों में कौन सा सही है? यहां पे आप देखो तो यहां पे खुला बॉक्स है, ये देखो खुला बॉक्स है, यहां पे ये बंद बॉक्स है, तो डी नहीं होगा, यानी कि सी विकल्प सही हो जाएगा। सी कहां बैठा है, सी ए में बैठा है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर ए विकल्प हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर ए विकल्प हो जाएगा। ए विकल्प हम सही कर देंगे। आगे देख लेते हैं, एक्स बिंदु ए से चलकर चलना शुरू करते हैं। ये डायरेक्शन सेंस पे आपसे क्वेश्चन पूछेगा, आपके सिलेबस में दिया है, ऐसा क्वेश्चन पूछता है। ये मेरे ख्याल से ऑप्शन कुछ गलत सेट हुआ है, यहां पे ये सारे ऑप्शन को यहां पे अंडर रूट वाले को केवल कंसीडर करो, ये होगा, ठीक है, ये ये आपका विकल्प है, ध्यान देना, विकल्प आपका ये है, इस विकल्प के हिसाब से आप उत्तर देना, इस विकल्प के हिसाब से आपको क्या देना है, उत्तर देना है। तो अभी आपको विकल्प यहां पे सही दिख रहा है। अब आप मुझे बताओ इसका उत्तर क्या होगा। बोला है कि श्री एक्स बिंदु ए से, श्री एक्स बिंदु ए से चलना शुरू करते हैं और पश्चिम की ओर 80 किलोमीटर जाते हैं। ये सपोज करो कि बिंदु ए है और पश्चिम की ओर, पश्चिम दिशा इधर होगी, कितना चलते हैं, 80 चलते हैं। 80 चलने के बाद बाएं मुड़ते हैं, यहां से बाएं मुड़ेंगे तो नीचे आएंगे, कितना आते हैं, 50 आते हैं। बोल रहा है कि ए से बी के बीच की न्यूनतम दूरी क्या होगी, ये होगी, यानी इसकी जो वैल्यू होगी बेटा ये अंडर रूट में क्या होगी, 80 का स्क्वायर प्लस 50 का स्क्वायर होगी। ये पाइथागोरस लगता है, यानी ये हो जाएगा 6400 और पचास पच्चीस सौ हो जाएगा, ये अंडर रूट में रहेगा, यानी कि पांच चार नौ हो जाएगा, छह दो आठ हो जाएगा, अंडर रूट क्या हो जाएगा, नवासी सौ। क्या हो जाएगा, अंडर रूट आपका नवासी सौ हो जाएगा। यानी अगर हम इसको दिखें, अगर इसको देखें तो ये क्या आ जाएगा, 10 बाहर आ जाएगा, इसमें क्या आ जाएगा, 10 बाहर आ जाएगा, दस root eighty nine, ten root eighty nine. मेरे ख्याल से ये लिखा गलत है, ये आपका लिखा होना चाहिए टेन रूट एट्टी नाइन, ये लिखा होना चाहिए टेन रूट नाइनटी एट, ये लिखा होना चाहिए टेन रूट थर्टी नाइन, और ये विकल्प होना चाहिए ten root ninety three, ten root ninety three, ये विकल्प आपका होना चाहिए। तो विकल्प क्या हो जाएगा, विकल्प आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है, डी विकल्प हो जाएगा। इसको देखो, इसको बताओ, एक कक्षा में, अच्छा बहुत बढ़िया, एक कक्षा में 25 लड़कों की माध्य ऊंचाई 150 सेंटीमीटर है और उसी कक्षा में 35 लड़कियों की माध्य ऊंचाई 145 सेंटीमीटर है। कक्षा में 60 छात्रों की संयुक्त माध्य ऊंचाई क्या होगी? ये जो चैप्टर है बेटा, ये आपके एवरेज का चैप्टर है, आपके औसत का चैप्टर है, ठीक है। ये आपका क्या है, औसत का है। और औसत में मैं आपको इतनी बढ़िया ट्रिक बताऊंगा। 25 लड़कों का माध्य 150 है, आप देखो 25 लड़कों का माध्य कितना है, 150 है। और क्या बोल रहा है, उसी कक्षा में 35 लड़कियों का, जो 35 लड़कियां हैं इनका माध्य 145 है। इसने बोला कि अगर सबको मिला लिया जाए 60 हैं तो 60 के माध्य कितना होगा, आपसे ये पूछ रहा है। लॉजिक देखो, आप दिल खुश हो जाएगा कि कितना आसान तरीके से हम लोग कर रहे हैं। टोटल अगर जोड़ दिया जाए तो बेटा कितना होंगे, 25 और 35 हो जाएंगे 60। अब हम ये मान लेते हैं कि अगर प्रत्येक के 145 ही होते, प्रत्येक के 145 होते तो एवरेज वो नजरिया होता जहां पे सब बराबर होता। लेकिन इनके पास, इन 25 लोगों के पास प्रत्येक के पास 5 ज्यादा है, एक के पास 5 ज्यादा है तो 25 लोगों के पास कितना ज्यादा है, 25 गुणे 5 यानी कि 125 ज्यादा है। यानी कि ये जो 125 होगा ये क्या होगा, ये प्रत्येक लोगों में बराबर बटेगा। तो हम क्या कर देंगे, 145 प्लस 125 बटे क्या कर देंगे, 60 कर देंगे। ये अप्रोक्सीमेट में जो वैल्यू आएगी 145 प्लस दो दशमलव समथिंग आएगी, यानी कि अप्रोक्सीमेट में पूछा था तो 145 दो क्या हो जाएगी, एक सौ सैंतालीस दशमलव समथिंग हो जाएगी। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 147 हो जाएगा। हाँ, एएलपी की चल रही है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये एक सौ सैंतालीस हो जाएगा, 147 हो जाएगा एवरेज के। ये क्वेश्चन करने का तरीका बहुत उम्दा है, आपका बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। वैसे आप कन्वेंशनल मेथड से जाओगे, ओल्ड स्कूल मेथड से जाओगे तो बहुत समय लगेगा। इसका उत्तर बता दो। बोला निम्नलिखित में से क्या बढ़ते भ्रूण के लिए पोषक ऊतक के रूप में कार्य करता है? Which of the following serves as a nutritive tissue for the growing embryo? इसका क्या हो जाएगा, इसका उत्तर आप बता दो मुझे। जाइगोट होता है, एंडोस्पर्म होता है, ओवरी होता है या ओव्यूल होता है? इसका उत्तर जल्दी से बता दें। इसका उत्तर कौन बताएगा मुझे जल्दी से बताओ, आप लोग को बताना है इसका उत्तर, आप लोग को बताना है, जल्दी से मुझे बताएं, बताइए इसका उत्तर जल्दी से मुझे बता दें, आपको बताना है भाई इसमें। इसका उत्तर ए बता रहे हैं, नहीं नहीं भाई ये नहीं होगा। इसका उत्तर किसकी बात कर रहा है, बढ़ते भ्रूण के लिए पोषक ऊतक की तरह कार्य करता है, तो वो भ्रूण, भ्रूणपोष होता है। यहां पे आप नाम से ही देख सकते हो, जिसे एंडोस्पर्म बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, इसे एंडोस्पर्म बोलते हैं। आगे देखो, दिए गए विकल्पों में से गलत शब्द जोड़ी को चुनिए। बढ़ई जैसे हथौड़ा से है, क्रेन जैसे बिल्डर।
बढ़ई के पास क्या होता है? हथौड़ा होता है। बिल्डर के पास, ये उल्टा लिखा है लेकिन चलो ठीक है। कंप्यूटर के लेखक के पास कंप्यूटर होता है, लेखक के पास कुल्हाड़ी किस काम से आएगी? ये क्या होगा? क्या उसे उसे किताबों को काटने फाड़ने का शौक है क्या? नहीं भाई, इसमें क्या हो जाएगा? डी विकल्प आपका सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी वाला ऑड वन आउट है। क्या पूछा था? कौन सा क्या है, कौन सा अल्टरनेटिव अलग है, इनकरेक्ट है, गलत शब्द है, तो क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, 2016 का प्रश्न है, मैं इसे छोड़ दे रहा हूं। वैसे 2016 में ओलंपिक रियो डी जेनेरियो में हुआ था। आगे देख लेते हैं, आगे देखते हैं। अब करंट नया आएगा ना तो नए के हिसाब से कराएंगे। 27 माइनस अड़तीस माइनस छियालीस माइनस पंद्रह माइनस तेरह माइनस दो का मान ज्ञात करिए, ये आपको बताना है। ये आपका कौन सा क्वेश्चन है? ये आपका बॉडमॉस का क्वेश्चन है। तो जल्दी से बता दो। देखो हम बत्तीसवें प्रश्न पे आ गए, टोटल आपके किस पचहत्तर क्वेश्चन होंगे। अभी भी हमारे पास चालीस बयालीस क्वेश्चन करना बाकी है। तो हमें समझिएगा कि आपको ये पचहत्तर क्वेश्चन कितने घंटे में करने हैं, केवल साठ मिनट बेटा चाहिए, और जिसमें मैथ्स और रीजनिंग का पोर्शन ज्यादा हो। मैथ्स प्लस रीजनिंग क्या होता है? मैथ्स प्लस रीजनिंग अगर देखा जाए तो लगभग पचास क्वेश्चन होते हैं, और बाकी साइंस और साइंस और करंट जीके बोला जाए, science plus current affairs GK, ये आप, आपके पच्चीस होते हैं। तो इसी 50 क्वेश्चन में 60 मिनट से ज्यादा लग जाता है बच्चों को, ये छूट सा जाता है। इस कारण से बता रहा हूं कि आपको एक बढ़िया प्रैक्टिस की जरूरत है। अगर प्रैक्टिस अच्छी नहीं होगी तो ये सीबीटी वन ही क्लियर करना मुश्किल हो जाएगा। तो ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, सबसे पहले कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, फिर प्रैक्टिस हम ज्यादा से ज्यादा करेंगे। तो 27, यहां पे देखो 27 माइनस ब्रैकेट में लिखा हुआ है अड़तीस, फिर स्मॉल ब्रैकेट है छियालीस, फिर छोटा ब्रैकेट है पंद्रह, माइनस तेरह, माइनस दो, ये बंद, फिर ये बंद, फिर ये बंद। सबसे बड़े वाले में आओ, फिर मिडिल वाले में आओ, फिर स्मॉल में आओ। पंद्रह माइनस ये क्या हो जाएगा, पंद्रह माइनस पंद्रह तेरह और माइनस दो पंद्रह हो जाएगा, ये तो हो जाएगा जीरो। ये कट पिट के क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, तो ये छियालीस हो जाएगा। अड़तीस माइनस क्या लिखा हुआ है छियालीस, बड़ा ब्रैकेट बंद, और ये सत्ताईस माइनस लिखा हुआ है। अगर यहां पे देखेंगे तो माइनस का आ जाएगा आठ, सत्ताईस माइनस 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 क्या हो जाएगा प्लस, और सत्ताईस और आठ कितना हो जाएगा, सत्ताईस आठ आपका पैंतीस हो जाएगा, यानी उत्तर क्या आ जाएगा, ए विकल्प हो जाएगा। उत्तर क्या हो जाएगा, थर्टी वन क्यों आ रहा है, सत्ताईस और आठ कितना हो जाएगा, तीन और पांच पैंतीस हो जाएगा। गलती मत करिएगा, आपका पैंतीस उत्तर आ जाएगा, इकतीस नहीं होगा। इसको देखो, इसको देखो, कठोपनिषद, कठोपनिषद लिखा है यहाँ पे, कठोपनिषद होता है, इसमें किसके किसके बीच में संवाद है, तो ये नचिकेता और यम के बीच में संवाद है। किसके, नचिकेता और यम के, तो ये भगवान यम इसका उत्तर हो जाएगा, ए विकल्प आपका सही हो जाएगा।
इसको देखो, 20 सेंटीमीटर की वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण की क्या पूछ रहा है, फोकस लंबाई पूछ रहा है। आपको ये पता होना चाहिए बेटा कि मिरर इमेज में एफ क्या होता है, एफ आर बटे टू होता है, या आप आर बराबर क्या बोलोगे, टू एफ होता है। जहां पे कोई भी, कोई भी अगर इमेज है, सपोज करो ये कॉनकेव मिरर है, इसमें अगर ये क्या है, ये वक्रता, वक्रता त्रिज्या है, मतलब कि अगर इसे पूरा कंप्लीट किया जाए तो ये क्या बनता है, ये त्रिज्या होता है, ये आर होता है। तो ये, ये दूरी आपकी आर होती है और फोकस दूरी यहां पे होती है। एफ जो होता है, एफ ये, ये क्या है, ये एफ फोकल लेंथ की दूरी है। तो जो आर होता है वो टू एफ के बराबर होता है। आपसे फोकस पूछा है, फोकस आर बटे दो होगा, यानी कि उत्तर क्या हो जाएगा, इस, इसके हिसाब से एफ बराबर बीस बटे दो यानी कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अगर ये फॉर्मूला आपको पता है तो आप एक सेकंड में इसे लगा सकते हो। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर डी हो जाएगा। समझ में आ रहा है, इसका उत्तर बेटा क्या हो जाएगा, इसका उत्तर डी हो जाएगा। इसको देखो, वेन डायग्राम पे क्वेश्चन है, वेन डायग्राम से भी क्वेश्चन पूछता है, क्या दिया है, बोला दिया गया वेन आरेख उन छात्रों को दर्शाता है जो विभिन्न भाषाएं बोल सकते हैं, इसके अनुसार केवल दो भाषाएं बोलने वाले छात्रों की कुल संख्या क्या है। क्या बोल रहा है, दो भाषाएं। जब भी आपका ऐसा प्रश्न आएगा, मैं इसे थोड़ा सा बड़ा कर दे रहा हूं, ये आप देखो, ये, ये जो आई है, आई क्या है, दो भाषाएं बोलने वाले, ये एल यहां पे केवल क्या है, एल यहां पे दो भाषाएं बोल रहा है, एम यहां पे दो भाषाएं बोल रहा है, ओ यहां पे बोल रहा है, एन तीनों भाषाएं बोल रहा है। आई ये क्या है, आई केवल आई वाला पार्ट ये है, आई वाला पार्ट ये है, के वाला पार्ट केवल क्या है, के वाला पार्ट केवल और केवल ये है, और जे वाला जो पार्ट है, जे वाला पार्ट केवल और केवल क्या है, जे वाला पार्ट ये है। तो अगर दोनों की बात किया जाए, दोनों की बात किया जाए, मतलब ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट एम का है, ऐसे ये वाला पार्ट क्या है, ये दोनों का है, ऐसे ये वाला पार्ट, तो क्या हो जाएगा, एम एल ओ हो जाएगा, यानी एल एम ओ हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बहुत आसान प्रश्न था, एल एम ओ हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, L plus M plus O, क्योंकि एन तो तीनों भाषाएं बोल रहा है, आई जे के केवल सिंगल भाषा बोल रहे हैं और एन जो है वो तीनों भाषाएं बोल रहा है, तो उत्तर एल एम और क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। इसको देखो, एक युद्ध के मैदान में हमेशा क्या होता है, युद्ध के मैदान में हमेशा तीर होता है। भाई अगर बंदूक वाला जमाना है, अगर लड़ाई दो मॉडर्न टाइम की हो रही है तो गोला बारूद बंदूक होगा, तीर नहीं होगा। अब हवाई जहाज हेलीकॉप्टर आपके तोप होंगे या आपके हाथी नहीं होगा। अब आपका रथ नहीं चलता, ये सब तो पुराने जमाने की बात है, लेकिन सैनिक पुराने जमाने में भी थे और सैनिक अभी जमाने में भी हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, डी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा।
इसको देखो, एक शीर्ष का साझा करने वाले घनाभ के तीन फलकों के पृष्ठीय क्षेत्रफल 20 वर्ग मीटर, 32 वर्ग मीटर और 40 वर्ग मीटर हैं। घनाभ का आयतन क्या है? इसने क्या बोला? इसने बोला एक घनाभ है। घनाभ क्या होता है बेटा? क्यूबॉइड होता है। ये घनाभ है, घनाभ होता है क्यूबॉइड, घनाभ होता है क्यूबॉइड। इसकी, इसने क्या बोला कि घनाभ एक शीर्ष का साझा करने वाले घनाभ के तीन फलक, कोई शीर्ष है इसको साझा करने वाले, मान लो कि ये वाला फलक इसको साझा कर रहा है, ऐसे ही ऐसे ही कौन सा, ऐसे ही ये वाला फलक इसको साझा कर रहा है ऊपर वाले को, और सपोज करो कि ये साइड वाला, ये साइड वाला भी क्या कर रहा है, इसको साझा कर रहा है, ऊपर वाले को तीन फलक। तो इसमें देखो अगर ये लेंथ है, अगर ये क्या है, ये साझा कर रहा है तो इसको ये ब्रेड्थ मिल जाएगा। ये सपोज करो हाइट है, इसे हम लोग हाइट बोल देते हैं। ये, ये ऊपर वाला अगर ऊंचाई है, ये अगर लेंथ हो जाए और ये अगर ब्रेड्थ हो जाए, तो तीनों का दिया हुआ है। इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो हाइट इंटू ब्रेड्थ हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल हाइट इंटू ब्रेड्थ हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये आपकी लेंथ है, ये आपकी लेंथ है तो लेंथ हो जाएगा और क्या हो जाएगा, लेंथ और हाइट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा लेंथ और हाइट। और इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा, इसका जो क्षेत्रफल, ये वाला जो साइड है, ये वाला साइड जो है, इसका जो क्षेत्रफल हो जाएगा, ये आप देखो यहाँ पे बी है और यहाँ पे एच है, तो बी इंटू एच हो जाएगा। और आपको पता है जो आयतन होता है, जो वॉल्यूम होता है आयतन, वो क्या होता है, वो L into B into H होता है। अगर इन तीनों को आपस में गुणा कर दिया जाए तो दो बार एल है तो एल स्क्वायर हो जाएगा, दो बार, हाँ यहां पे हमने इसे एच इंटू ये एल है ना, ये अगर एच है और ये बी है, और यहां पे क्या है, ये एल है और इसे क्या मिलेगा, एच मिलेगा, ये आपका क्या है, बी है, और इसे हम लोग एक लेंथ, तो यहां पे दो लेंथ हो जाएगा, एक को एल बी कर लो, तो L square into B square into क्या हो जाएगा, इंटू एच स्क्वायर हो जाएगा। यानी आप देखो हमें एल बी एच चाहिए तो इसी का स्क्वायर रूट ले लो, यानी तीनों का गुणा करके स्क्वायर रूट लेना होगा, तीनों को गुणा कर लो कितना आएगा, तीनों को गुणा आएगा बीस, बीस कर लो, बीस गुणे बत्तीस कर लो, बत्तीस गुणे चालीस कर लो, इसी का स्क्वायर रूट कर लो, आपको क्या मिल जाएगा, आयतन मिल जाएगा। ये, ये चार दूनी आठ, आठ सौ और बत्तीस गुणे आठ कितना हो जाएगा, यहां पे अगर देखो तो ये 800 गुणे कितना हो जाएगा, 32 हो जाएगा, और 800 गुणे अगर 32 निकाल लो तो आठ दूनी सोलह और आठ त्रिक चौबीस एक पच्चीस, दो सौ छप्पन सौ हो जाएगा। सोलह गुणे सोलह दो सौ छप्पन होता है, यानी सोलह गुणे दस हो जाएगा, यानी उत्तर क्या आ जाएगा, उत्तर आपका 160 आ जाएगा। उत्तर क्या आ जाएगा, उत्तर आपका 160 आ जाएगा, यानी सी विकल्प सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी विकल्प आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे देखते हैं, इसको देखो, फिजिक्स का बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोला, एक चीज ध्यान देना बेटा, मैं क्यों बोल रहा हूं कि आपको बहुत गंभीरता से तैयारी करना है। आपके मैथ्स प्लस रीजनिंग मिला के 50 क्वेश्चन, और जो आपका 20 क्वेश्चन लगभग साइंस होगा, इसमें भी आपके लगभग पांच से सात क्वेश्चन न्यूमेरिकल होंगे और पांच से सात क्वेश्चन अगर आपके न्यूमेरिकल होंगे तो ये भी आपका पांच से सात क्वेश्चन जुड़ जाएगा। मतलब साठ मिनट में आपको लगभग साठ ही क्वेश्चन क्या करना होगा, ये सॉल्व करने वाले क्वेश्चन होंगे जो चैलेंजिंग होता है, जो क्या होता है वो चैलेंजिंग होता है। क्या होता है, साठ मिनट में साठ क्वेश्चन करने वाला क्या होता है, चैलेंजिंग होता है। इस कारण से आपको क्या करना है, पहले से प्रैक्टिस और कॉन्सेप्ट को बहुत मजबूत रखना है, अन्यथा ये आपसे क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। इस प्रश्न को करते हैं, कह रहा है कि बाईस किलोग्राम के द्रव्यमान वाली वस्तु पांच मीटर पर सेकंड वेग के साथ चलती है, उसमें कितनी गतिज ऊर्जा होगी। तो गतिज ऊर्जा क्या होती है, हाफ एम we square होती है। गतिज ऊर्जा क्या होती है, हाफ एम we square होती है। वन अपॉइंट टू हो जाएगा, मास ट्वेंटी टू दिया हुआ है, वेलोसिटी पांच गुणे पांच दिया हुआ है, तो पच्चीस गुणे ग्यारह, पच्चीस गुणे ग्यारह, ग्यारह का मल्टीप्लाई मैंने बताया था, पांच लिख लो, पांच दो सात लिख लो और फिर दो लिख लो, उत्तर क्या आ जाएगा दो सौ पचहत्तर। उत्तर क्या आ जाएगा दो सौ पचहत्तर हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा दो सौ पचहत्तर हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ए दो सौ पचहत्तर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रूप, कौन सा एक रूपांतरित भिन्न है। रूपांतरित भिन्न क्या होते हैं, जैसे सिंपल भिन्न ए बटे बी है, इसमें मैं ऊपर नीचे कोई गुणा कर दूं तो ये क्या हो जाता है, ये रूपांतरित भिन्न हो जाता है। तो इक्यानवे और पंद्रह में कुछ कॉमन है क्या, इक्यानवे एक प्राइम नंबर है, ये नहीं होगा। उन्यासी और छब्बीस में कुछ कॉमन है क्या, सेवेंटी नाइन प्राइम नंबर है, कुछ नहीं होगा। एक सौ पांच और एक सौ बारह में, हाँ यहां कॉमन मिलेगा क्योंकि इकतालीस सत्रह फिर से प्राइम हो जाएगा। तो सी में आप देखो कि यहां पे ये दो चीजों का मल्टीप्लीकेशन कॉमन है, तो क्या हो जाएगा एक सौ पांच एक सौ बारह हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहां पे एक सौ पांच और एक सौ बारह हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। दूध पानी के एक मिश्रण का दो बटे तीन भाग दूध था, उसमें 21 लीटर मिश्रण था, यदि उसमें 4 लीटर पानी मिलाया जाता है तो नए मिश्रण में आपसे क्या पूछ रहा है, दूध का प्रतिशत आपको बताना है। नए मिश्रण में अगर आप इसे देखो, दूध और पानी के एक मिश्रण का दो बटे तीन भाग दूध है, मतलब अगर दूध और पानी का मिश्रण देखा जाए तो दो बटे तीन है दूध और पानी का। अच्छा, दो बटे तीन भाग क्या है, दो बटे तीन भाग दूध है। दो बटे तीन भाग दूध का मतलब हो गया कि टोटल पांच, टोटल क्या हो जाएगा, टोटल अगर तीन भाग मिश्रण होगा तो दो भाग दूध है, एक भाग पानी है। क्या बोल रहा है कि उसमें 21 लीटर मिश्रण है, टोटल जो मिश्रण है, टोटल जो मिश्रण है, मिक्सचर जो है वो कितना है, वो 21 है। यानी टोटल मिश्रण तीन है तो तीन के बराबर 21 हो जाएगा, एक के बराबर सात हो जाएगा, दो के बराबर 14 हो जाएगा। यानी इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू 14 हो जाएगी, इसकी वैल्यू सात हो जाएगी। अब क्या बोल रहा है कि चार लीटर पानी और मिलाया जा रहा है, अगर चार लीटर पानी और मिलाया जा रहा है तो ये हो जाएगा ग्यारह, लेकिन ये क्या रहेगा, ये चौदह ही रहेगा। मिश्रण कितना हो जाएगा, मिश्रण इक्कीस था, इक्कीस में मिश्रण कितना हो जाएगा, जो नया मिश्रण हो जाएगा, नया मिश्रण हो जाएगा इक्कीस प्लस चार यानी क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा।
आपसे पूछ क्या रहा है, दूध का प्रतिशत निकालो। दूध अभी भी कितना है, चौदह है, लेकिन अब उत्तर चौदह बटे पच्चीस गुणे क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। पच्चीस चौके सौ यानी कि चौदह चौके छप्पन, कितना आ जाएगा, छप्पन परसेंट हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा, बी विकल्प हो जाएगा, छप्पन परसेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, छप्पन परसेंट हो जाएगा। इसमें देखो फिर से आपसे वाटर इमेज पूछा है, वाटर इमेज बराबर मतलब नीचे लगा दो, ये गोला आपको दिख रहा है, ये गोला ऐसे आएगा, ऐसे ये एरो आपको दिख रहा है, ये एरो आपको ऐसे दिखेगी और ये एरो आपका ऐसे रहेगा, ठीक है, कुछ इस प्रकार दिखेगा। तो आप इसे मैच करा लो, ऐसा फिगर ये वाला, ये वाला तो नहीं है, ये वाला भी नहीं है, ये आपको दिख रहा है और आपको ये दिख रहा है, यानी यही विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सी कहां पे बैठा है, सी बैठा है डी पे, यानी उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा डी। उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा डी, इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा, इसका डी विकल्प सही हो जाएगा। इसको देख लो, क्या बोले, किसी क्षेत्र में महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपलब्धि के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस दिया जाता है, फिल्मों के लिए दिया जाता है, तो ए विकल्प हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, फिर से आपका बॉडमास का तीन से चार क्वेश्चन तो केवल बॉडमास के थे। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, माइनस दो सौ इकसठ दिया हुआ है, प्लस का माइनस तीन सौ अस्सी दिया हुआ है, माइनस का माइनस पांच सौ इक्कीस दिया हुआ है, प्लस का आठ सौ इक्कीस दिया हुआ है, माइनस का माइनस एक सौ इक्कीस दिया हुआ है। फिर ये ब्रैकेट क्या है, बंद। बड़ा ब्रैकेट बाहर लगा हुआ कोई मतलब नहीं, छोटे ब्रैकेट में आप साइन कन्वेंशन चेंज कर लो। ये माइनस दो सौ इकसठ है, प्लस माइनस माइनस तीन सौ अस्सी है, माइनस माइनस प्लस पांच सौ इक्कीस है, प्लस आठ सौ इक्कीस है और माइनस माइनस प्लस का क्या हो जाएगा, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। इसे ही आपको क्या कर लेना है, इसी को आपको सॉल्व कर लेना है। ये प्लस ये प्लस ये प्लस तीन प्लस के हैं तो एक एक दो एक तीन हो जाएगा, दो दो चार दो छह हो जाएगा और आठ एक नौ पांच क्या हो जाएगा, चौदह सौ तिरसठ हो जाएगा। यहाँ पे एक हो जाएगा, आठ छह चौदह हो जाएगा, तीन दो पांच एक छह हो जाएगा, माइनस का छह सौ सैंतालीस इकतालीस प्लस का चौदह सौ तिरसठ, तीन में से एक जाएंगे लास्ट में दो बचेगा, यूनिट डिजिट में दो केवल कहां पे है, आठ सौ बाईस में है, तो सी विकल्प इसका सही हो जाएगा। इसको देखो, वह वाहक का प्रतिरोध किसके विपरीत आनुपातिक होता है। एक वाहक का बोला है जो कंडक्टर है, जो रेजिस्टेंस है किसी कंडक्टर का, किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, आर ए के व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्योंकि आर बराबर क्या होता है, रो एल बाई ए होता है, R directly proportion to L होता है और R inversely proportion to one upon A होता है। तो ये क्या हो जाएगा, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के सी का इसका क्या हो जाएगा, सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसको देखो, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है। थायरॉक्सिन जिससे थायराइड होता है, जिससे घेघा रोग होता है, और यहां पे क्या हो जाएगा, ये आपका आयोडीन, आयोडीन इसलिए आयोडीन युक्त नमक खाया जाता है कि घेघा रोग ना हो, तो डी विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। पौधों के तने या जड़ का घेरा किसके कारण बनता है। कोई अगर पौधा होता है बेटा, कोई अगर पौधा है कोई अगर कोई अगर पौधा है, सपोज करो यहाँ पे डा, डाल है और ये पत्तियां हैं, ठीक है, ये अगर कोई कोई आपका क्या है, कोई आपका पौधा है, तो पौधे में तीन प्रकार के टिश्यूज की ग्रोथ करते हैं। एक आपका क्या होता है, एक आपका लेटरल होता है, एक आपका लेटरल होता है, इसे मेरिस्मेटिक टिश्यू बोलते हैं। एक आपका क्या होता है, पार्श्व विभेदक होता है। एक आपका क्या होता है, एक आपका एपिकल होता है, एक आपका क्या होता है, एपिकल होता है, और दूसरा आपका क्या होता है, एक तीसरा होता है, इसे हम इंटरकैलरी बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, इंटरकैलरी बोलते हैं। ये तीन प्रकार के ग्रोथ टिश्यू प्लांट में पाए जाते हैं। लेटरल क्या होता है कि जो आपकी ये गर्थ, ये जो आपकी मोटाई बढ़ाता है, ये आपका लेटरल होता है। जो आपका ग्रोथ, जो ग्रोथ बढ़ाता है, मतलब ये ऊपर ऊपर बढ़ेगा और ये नीचे बढ़ेगा, ऊपर और नीचे की ग्रोथ कौन बताता है, ये एपिकल बताता है। और जो आपके नोड्स, जैसे कहां से पत्तियां निकल रही हैं, जहां से तने निकल रहे हैं, यहां पे जो होते हैं ये इंटरकैलरी होते हैं। तो इसने क्या पूछा, गर्थ यानी कि मोटाई, तो मोटाई किससे होगा, लेटरल से होगा। मोटाई किससे होगा, लेटरल से होगा। मोटाई किससे हो जाएगा, लेटरल से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इसको देखो, रीजनिंग का क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है, पी क्यू आर एस और टी में से वजन में सबसे हल्का कौन है। डेटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन है, आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से सबसे हल्का कौन सा है। आप इसका क्यू का वजन पी और एस, साथ ही एस का वजन, क्या बोला, क्यू का वजन छोटा है पी और एस से, जो क्यू है, क्यू जो है पी से छोटा है और क्यू जो है क्यू एस से भी छोटा है, और क्या बोल रहा है, एस जो है टी से बड़ा है, यानी एस किससे बड़ा है, एस टी से बड़ा है। दूसरा बोला आर का वजन क्यू से बड़ा है, यहां पे क्या बोल रहा है, आर का वजन जो है क्यू से बड़ा है, यानी आर अगर क्यू से बड़ा है, क्यू यानी पी और एस से छोटा होगा, सॉरी are जो होगा ये क्यू छोटा है इससे, तो यहां पे कहीं आना चाहिए, आप इसे और बोल सकते हो क्यू लेस देन आर हो जाएगा। और क्या बोल रहा है, क्यू टी से छोटा है, यानी फिर से क्यू टी से छोटा है, क्यू पी से भी छोटा है, एस से भी छोटा है, आर से भी छोटा है, टी से भी छोटा है, और क्यू यानी सबसे अगर छोटा है तो सबसे छोटा ही पता लगाना है, मतलब दोनों स्टेटमेंट आपको चाहिए, कथन एक और दो दोनों पर्याप्त होंगे, इसका बी विकल्प होगा। इसका क्या होगा, इसका बी विकल्प सही होगा। 48 को देखो, किस धातु को मिट्टी के तेल में रख के संग्रहित किया जाता है? बेटा मिट्टी के तेल में किसे रखा जाता है? सोडियम को रखा जाता है। मिट्टी के तेल में सोडियम को रखा जाता है क्योंकि यह अति ज्वलनशील होता है, ये एयर में ऑक्सीडेशन होकर ज्वलनशील होता है, जल जाता है, इस कारण से इसे मिट्टी के तेल में सोडियम को रखा जाता है। उनचासवें प्रश्न को देखो, यहाँ पे फिर से डीआई का क्वेश्चन है, तालिका दिया हुआ है और निम्न तालिका कक्षा 10 सेक्शन ए और बी में उन छात्रों की संख्या का विवरण देता है जिन्होंने मध्यावधि और अंतिम परीक्षा दी थी। अनुभाग ए में छात्रों का प्रतिशत एक दशमलव तक क्या होगा, मतलब आपका टोटल इसमें देख लो करना क्या है, ये जोड़ लो, ये जोड़ लो और ये बटे कर दो, आठ चार बारह, बारह और बारह छह अट्ठारह, अट्ठारह चार बाईस के दो कह रही हैं दो, दो एक तीन, तीन छह तीन नौ, नौ दो ग्यारह हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे 112 हो जाएंगे, यहाँ पे जोड़ो तो सात पांच बारह, बारह दो चौदह, चौदह तीन सत्रह हो जाएगा सात, दो एक तीन, तीन एक चार, पांच चार नौ एक क्या हो जाएगा 107। आपसे ये पूछ रहा है सेक्शन ए में टोटल कितना है, अगर दोनों को जोड़ लो तो ये कितना हो जाएगा, सात दो नौ हो जाएगा, ये एक हो जाएगा 219, यानी 112 बटे 219 गुणे आपको 100 निकालना है। यही आप कैलकुलेट कर लोगे, आपका क्या आ जाएगा, आपका उत्तर आ जाएगा, कैलकुलेशन बेस्ड था। ठीक है, हाँ बहुत उम्दा। तो क्या हो जाएगा, यहां से उत्तर आ जाएगा। इसमें पूछा था, ये पुराना क्वेश्चन है, पूछा था कि किस मुख्यमंत्री का पिता महाराजा थे, तो ये हाँ अमरिंदर सिंह, ये प्रिंसली स्टेट जो आपका क्या था पंजाब का, वो आपका अमरिंदर सिंह के जो पिताजी थे ये क्या थे, ये महाराजा थे। इसका विकल्प डी हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, किस हिंदी लेखक को दुखम सुखम के लिए 2017 का चुना गया था, तो ये ममता कालिया को चुना गया था। इसका विकल्प क्या हो जाएगा, ये पुराना प्रश्न है इसलिए थोड़ा सा बताते हुए आगे बढ़ रहे हैं। पूछ रहे एक त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजा, दो भुजा तीन सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर लंबी है। ये है, ये आपका एक समकोण है, ठीक है, चलो इधर से बना देते हैं। ये आपका क्या है, ये समकोण है, एक आपका तीन है, एक आपका चार है, तो पाइथागोरस ट्रिपलेट से निश्चित रूप से ये कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा। अब इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि त्रिभुज के परिवृत्त मतलब कि सरकम, सरकम सर्कल क्या होती है, सरकम सर्कल जो इनको छूती हुई आए इसी को हम लोग सरकम सर्कल बोलते हैं। सर्कल सर्कल की प्रॉपर्टी ये होती है कि इसका जो रेडियस होता है ये इसके बीचों मध्य में होता है, मतलब 2.5 ये होगा, 2.5 ये होगा, तो रेडियस की वैल्यू अगर क्या हो जाएगी 2.5 हो जाएगी, तो एरिया क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर होता है, यानी 22 बटे पाई की वैल्यू ऐसे लिखा हुआ तो पाई आर की वैल्यू क्या हो जाएगा 2.5 का स्क्वायर, आर की वैल्यू क्या हो जाएगा 2.5 का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा 6.25 पाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा 6.25 पाई हो जाएगा। इसका डी विकल्प बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे देखते हैं, 2017 का हृदयनाथ मंगेशकर पुरस्कार किसने जीता? 2017 में कौन जीता था? जावेद अख्तर ने जीता था, तो इसका ए विकल्प सही हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इसका उत्तर ए हो जाएगा। क्लियर, आगे देख लेते हैं। तापमान को सेल्सियस से केल्विन पैमाने में बदलने के लिए आपको क्या करना चाहिए? तो भाई सेल्सियस से केल्विन ज्यादा होता है, आप जीरो डिग्री सेल्सियस में 273 केल्विन जोड़ देते हो तो आपको क्या मिल जाता है, यानी क्या होना चाहिए, 200 दिए गए तापमान में गुणा करना चाहिए, नहीं जोड़ने आइए तो दिए गए तापमान में 273 क्या करना चाहिए, 273 जोड़ देना चाहिए। आगे देखते हैं, इसको बता दूं, इसे बता दो, दो किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु को 20 मीटर प्रति सेकंड के शुरुआती वेग के साथ ऊपर की ओर फेंका जाता है। अगर ऊपर की ओर फेंका जाएगा तो v बराबर u प्लस क्या लगा दोगे, u प्लस ए टी लगा दोगे। ऊपर की तरफ फेंका जाएगा तो ये g होगा और g ऊपर की तरफ माइनस होगा। V u बराबर v बराबर क्या हो जाएगा, u माइनस जी टी हो जाएगा। G की वैल्यू हो जाएगी 10 और t की वैल्यू इसलिए दिया है 2, u की वैल्यू पहले ही दिया था 20, यानी 20 माइनस 20 कितना हो जाएगा, 0। तो फाइनल वेलोसिटी अगर 0 हो जाएगी तो क्या पूछा, काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, यानी v की वैल्यू 0 है तो ये क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बी विकल्प हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, इसका उत्तर बी विकल्प हो जाएगा। इसमें आपसे पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑड वन आउट है। तो ऑड वन आउट अगर आपको पहचानना था, आप अगर देखोगे बेटा तो यहां पे तीन लाइन है, यहां पे भी तीन लाइन है, यहां पे भी तीन लाइन है, यहां पे भी तीन लाइन है, लेकिन यहां पे केवल दो लाइन है। इस कारण से ये क्या हो जाएगा, ऑड वन आउट हो जाएगा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, सही उत्तर पांच हो जाएगा। सही उत्तर क्या हो जाएगा, सही उत्तर पांच हो जाएगा। इसको देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, क्लॉक और नंबर सिस्टम से बना के मिक्स करके बनाया गया था। बोला यदि घड़ी में संख्या एक को एम अक्षर से बदल दिया जाता है, संख्या दो को एन से बदल दिया जाता है, तो और आगे इसी प्रकार से यह प्रक्रिया की जाती है, तो 21 बजेगा तो क्या होगा। ये घड़ी है, घड़ी में आपसे क्या बोला गया, एक को एम, यहां पे अगर एक को एम, फिर एन, फिर ओ, फिर पी, फिर क्यू, फिर आर, फिर एस, फिर टी, फिर यू, फिर वी, फिर डब्ल्यू, है ना, यही। और ये आपका क्या आ जाएगा, यहां पे एक्स आ जाएगा। तो आपसे पूछ रहा है नौ जब बजेंगे, नौ बजेंगे तो सुई कुछ ऐसे होगी। तो क्या बोल रहा है कि जो आवर एंड है वो कहां पे होगा, तो यू पे होगा। आर एंड कहां पे होगा, आर एंड यू पे होगा। सी विकल्प इसका क्या हो जाएगा, सी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बहुत बेहतरीन प्रश्न पूछा था, इसे आप देखते चलो। अच्छा श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात करो। यहां पे देखो बी, डी और एच, यहां पे बी से डी पे दो का अंतर आया, डी से दो का अंतर डी ई एफ जी आएगा, एच आई ई एफ आएगा, फिर जी एच। तो यहां पे क्या आएगा, दो दो का अगर अंतर देखो, दो दो का अंतर देखो तो जी तो नहीं आएगा, बी के बाद B C D E F, यहां पे क्या आना चाहिए, यहां पे एफ आना चाहिए, यहां पे क्या आना चाहिए, यहां पे एफ आना चाहिए। तो ये जी और ई वाला कट जाएगा, यहां पे एफ बचेगा। अब आते हैं जी के बाद जी एच आई, फिर आई जे के, यहां पे क्या आना चाहिए, के आना चाहिए, ये भी कट जाएगा तो ए बचेगा। यहां पे क्या आएगा, इसका उत्तर ए हो जाएगा। बहुत बढ़िया।
इसको देखो, ये क्वेश्चन क्या है, ये फिर से आपका क्या है, फिर से आपका टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन आ गया। क्या बोल रहा है, सरन और मयूख एक साथ कार्य करने पर एक कार्य को 18 दिन में पूरा कर सकते हैं। हालांकि मयूख अकेले, अकेले कार्य करता है और कार्य का एक तिहाई भाग पूरा करने के बाद निकल जाता है। उसके बाद सरन शेष कार्य को पूरा करता है। परिणाम स्वरूप जोड़ी कार्य को 40 दिनों में पूरा कर सकती है। यदि मयूख ने सरन से ज्यादा तेजी से क्या किया, मतलब जो मयूख है उसकी कार्य क्षमता, मयूख जो है उसकी कार्य क्षमता किसकी, सरन से ज्यादा है। एफिशिएंसी जो एम है वो क्या है, वो एफिशिएंसी ऑफ एस से क्या है, ज्यादा। ज्यादा तेजी से काम किया मतलब ज्यादा है। तो सरन ने अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा किया होगा। अब आप देखो, अगर दोनों मिलकर कार्य को 40 दिन में समाप्त करते हैं, दोनों मिलकर 40 दिन में समाप्त करते हैं, यही तो बोला नहीं, सरन और मयूख एक कार्य को करने में एक कार्य को 18 दिन में पूरा करते हैं। अगर ये दोनों मिलकर 18 दिन में कार्य करते हैं, मतलब अगर मयूख और सरन दोनों मिल जाएं तो 18 दिन में। हम एक सिचुएशन सोचें, अगर ये दोनों बराबर होते तो कार्य समाप्त होगा 36, लेकिन मयूर की कार्य क्षमता ज्यादा है, सरन की कम है, तो सरन को ज्यादा समय लगेगा। इसका मतलब अगर अकेले काम करेंगे तो अकेले काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, अकेले काम करेंगे तो 36 से ज्यादा लगना चाहिए, 36 से ज्यादा लगना चाहिए मतलब 30 तो बिल्कुल नहीं होगा, 24 तो बिल्कुल नहीं होगा, या तो 72 होगा या तो 45। अब दोनों मिलकर 18 दिन में कर ले रहे हैं और उसके बाद क्या हो रहा है, बोल रहा है कि परिणाम जोड़ी कार्य को 40 दिन में पूरा कर सकते हैं, मतलब 40 दिन में ये, 7 दिन में ये, तो टोटल 47 दिन में तो ऐसे कर रहे हैं, इसका मतलब उसके आसपास होना चाहिए। तो उत्तर क्या हो जाएगा, 45 हो जाएगा, क्योंकि 72 बहुत ज्यादा दूर हो जाएगा। इस हिसाब से हम लोग ए लगा देंगे। तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत बेहतरीन तरीके से हम कर सकते हैं बिना कुछ लगाए, केवल लॉजिक से। ये सब कुछ मैं आपको क्लास में सिखाऊंगा कितना बेहतरीन तरीके से हम इसे करते हैं। यहां पे कथन निष्कर्ष का है कि एक राजनेता से शादी नहीं करेगी, एक्स एक राजनेता से शादी नहीं करेगी, नहीं करेगी, नहीं करेगी, उसकी मर्जी। क्या बोला, X will marry a politician. निष्कर्ष है पहला, एक्स एक राजनेता से शादी करेगी और दूसरा एक्स राजनेता से शादी नहीं करेगी। कथन क्या था, राजनेता केवल सुंदर लड़कियों से शादी करते हैं। क्या है, एक्स एक सुंदर लड़की है, जो राजनेता हैं वो केवल सुंदर लड़कियों के साथ क्या करते हैं, शादी करते हैं, और एक्स एक सुंदर लड़की है। तो यहां पे निष्कर्ष है एक्स राजनेता से शादी करेगी, एक्स राजनेता से शादी नहीं करेगी। भाई दो चीज दिया, दोनों में से होगा तो एक ही, या तो करेगी या तो नहीं करेगी, दो ही पॉसिबिलिटी है, 50-50 चांस है, यानी कि या तो एक या तो दो अनुसरण करता है। तो ऐसे प्रश्न आसान होते हैं, ओरली लग जाते हैं। इस क्वेश्चन को देखो, मेरी वर्तमान आयु का तीन पांचवां भाग मेरे एक कजिन के पांच छठे भाग के समान है। आयु बेस्ड क्वेश्चन है, वर्तमान आयु का तीन पांचवां भाग मतलब तीन बटे पांच इसकी मान लो वर्तमान आयु है, और क्या बोला, मेरे कजिन के पांच छठे भाग के समान है, ये पांच बटे छह वाई के बराबर है।
दस वर्ष पहले की मेरी आयु, मान लो क्या है, अभी x है तो ये x minus दस हो जाएगा। चार वर्ष बाद उसकी आयु के बराबर हो जाएगी, ये y y plus क्या हो जाएगी, y plus चार हो जाएगी। मेरी वर्तमान आयु पूछ रहा है, यानी अगर x y में रिलेशन देखें तो x minus Y क्या हो जाएगा, x minus Y चौदह हो जाएगा। X minus Y अगर चौदह हो जाएगा, आप x बराबर y plus चौदह रख दो किसी में, करंट पूछ रहा है तो x बराबर निकाल दो, y बराबर क्या हो जाएगा, y बराबर हो जाएगा x minus चौदह, y बराबर x minus चौदह हो जाएगा। अगर यहाँ पे तीन बटे पांच x बराबर क्या हो जाएगा, पांच बटे छह इंटू एक्स माइनस क्या कर दो, चौदह कर दो। इसे ही आपको हल कर लेना है, x की वैल्यू आपकी हो जाएगी। यहां पे देखो तो छह त्रिक अट्ठारह एक्स हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा पच्चीस एक्स हो जाएगा, माइनस पच्चीस गुणे चौदह हो जाएगा, माइनस पच्चीस गुणे क्या हो जाएगा चौदह हो जाएगा। यानी इधर ले आओ तो पच्चीस गुणे चौदह बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस में से अट्ठारह जाएगा तो सात एक्स हो जाएगा, सात दूनी चौदह जाएगा, एक्स की वैल्यू पचास आ जाएगी, उत्तर क्या आ जाएगा, डी विकल्प हो जाएगा। तो एज बेस्ड क्वेश्चन को हम लोग इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको देखो, भोजन रेफ्रिजरेटर से उसी प्रकार संबंधित है जैसे कपड़े। कपड़े कहां पे होंगे, गराज में नहीं, अलमारी में, हाँ भाई अलमारी में होंगे, फोल्ड नहीं, सामग्री नहीं, तो कपड़े कहां पे होंगे, अलमारी में होंगे। आसान प्रश्न था। यहां पे बोल रहा है कि निम्नलिखित में से क्या प्रकृति के कभी अकेले नहीं होता है। जड़ता, जड़ता अकेले नहीं होता है, जड़ता होता है भाई। बल, गति और वेग, गति वेग जड़ता तीनों अकेले होते हैं। जो बल होता है वो अकेले नहीं होता है, बल हमेशा किसी के रिलेशन में लगता है। अगर बल लग रहा है, कोई वस्तु रखी है तो ऊपर से नीचे लगेगी, नीचे से ऊपर लगेगा, मतलब ये एक्शन और रिएक्शन पे होता है। बल कभी अकेले नहीं होता है। तो ये दो चीजों का क्या होता है, दो चीजों का कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए बल नहीं होगा, बी विकल्प हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, नीचे दी गई कौन सी संख्या परिमेय संख्या है। परिमेय संख्या यानी कि बेटा जो इरेशनल नंबर होता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे नॉन टर्मिनेटिंग क्या बोलते हैं, अशांत दशमलव, non terminating and non recurring, non recurring ये होता है, मतलब अशांत एवं अनावर्ती दशमलव, अशांत एवं जो अनावर्ती दशमलव होते हैं वही क्या होते हैं, वही आपके अपरिमेय संख्या होते हैं, वही आपके अपरिमेय संख्या होते हैं, इरेशनल या रूट के अंदर जैसे रूट टू हुआ, रूट थ्री हुआ, रूट फाइव हुआ, ये सारे संख्या क्या होते हैं, अपरिमेय होते हैं। इसकी वैल्यू होगी आठ तो ये नहीं होगा, इसकी वैल्यू होगी चार तो ये नहीं होगा, इसकी वैल्यू होगी दो तो ये सारे इंटीजर हैं, क्या हो जाएगा अंडर रूट आठ, डी विकल्प इसका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। इसको देखते हैं, बायोगैस संयंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्पन्न नहीं होती है, तो यहां पे कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न नहीं होती है, बाकी एच टू एस भी होती है, सी एच फोर भी होती है और ये भी होती है।
ठीक है, आगे देख लें, पांच छह क्वेश्चन और बचे हैं, दस क्वेश्चन जल्दी से कर लेते हैं। रियो पैरालंपिक में स्वर्ण जीतने वाली भारतीय पैरालंपिक्स के हाई जंपर का नाम बताइए। 2017 का था ये, मेरे ख्याल से मरियप्पन थंगावेलु थे, एक बार देख लीजिएगा, इसका उत्तर सी हो जाएगा। यहां पे देखें जीएसटी अपनी प्रणाली, जीएसटी को अपनी प्रणाली में लागू करने वाला पहला देश कौन सा था? तो जीएसटी पहला लागू करने वाला देश था फ्रांस। सबसे पहले जीएसटी कहां पे लागू हुआ था? फ्रांस में लागू हुआ था। किसके निर्माण में क्लोरीन गैस का उपयोग किया जाता है? आपका ब्लीचिंग पाउडर, क्योंकि ये क्या होता है, सी ए ओ सी एल टू होता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है, ये ब्लीचिंग पाउडर हो जाएगा। वॉशिंग जो पाउडर होता है ये N A two, N A two C O three dot ten H two O होता है, ये क्या होता है, ये आपका वॉशिंग पाउडर होता है। जो बेकिंग सोडा होता है ये N A H C O three होता है। क्या होता है ये बेकिंग सोडा N A H C O three होता है, बेकिंग पाउडर इसी से संबंधित होता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, ब्लीचिंग पाउडर हो जाएगा। क्या बोल रहा है कि क्रिप्टॉन की परमाणु संख्या 36 है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2 8 18। अब आगे अगर क्या है ज्यादा है तो बढ़ेगा वरना कम, तो कितना है 36, तो 8 2 10 18 28, 36 में कितना बचेगा, 8 ही बचेगा, तो 2 8 18 8 इसका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 2 8 18 8 इसका सही जवाब हो जाएगा। बी विकल्प आपका सही जवाब हो जाएगा। कॉन्फ़िगरेशन आपको पढ़ाया जाएगा तो आप समझ जाओगे। इसको देखो, तर्क क्या दिया है, बेस्ट बस ट्रेवल कंपनी ने अपना किराया 10% बढ़ाकर फैसला किया है। धारणाएं हैं यात्री बेस्ट बस ट्रेवल कंपनी की तुलना में कम किराए वाले अन्य बसों को चुन सकते हैं, सही भी हो सकता है। कुछ यात्रियों द्वारा बसों की मांग किराया वृद्धि के बाद भी अपरिवर्तित रहती है, दोनों सही है, यानी कि क्या हो जाएगा 1 और 2, इसमें दोनों निहित रहेगा। अब मैथ्स का ये क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कौन करके बताएगा जल्दी से मुझे बताओ। बोले 750 रुपए का 3 महीने के लिए निवेश करने पर 18 ब्याज दिया। 750 आपसे पूछ रहा है कि वार्षिक साधारण ब्याज की दर क्या है। 750 रुपए 3 महीने में, 3 महीने में कितना हो जा रहा है, 3 महीने में 18 हो जा रहा है। एक साल 12 महीने का होता है, तो अगर 12 महीना होगा तो 3 से 12 आने में 4 का गुणा करोगे तो यहां पे भी 4 का गुणा करोगे, 18 चौक बहत्तर रुपए, यानी 750 पे बहत्तर रुपए का फायदा हो रहा है। तो रेट क्या हो जाएगा, बहत्तर बटे सात सौ पचास गुणे सौ हो जाएगा। आप देखो ये 0 से 0 कट कर दो, 25 पंद्रह पचे पचहत्तर हो जाएगा, पांच पंद्रह यम, पांच दूनी दस हो जाएगा। फिर अगर हाँ, 3 से करो तो तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, 3 कितना हो जाएगा, तीन दूनी छह हो जाएगा, तीन चौक बारह चौबीस, यानी कि चौबीस दूना अड़तालीस बटे पांच हो जाएगा, पांच अट्ठे चालीस, पांच नौ पैंतालीस, तीन जाएगा पांच छत्तीस, नौ दशमलव छह परसेंट आपका बी विकल्प हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका बी विकल्प, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
इसमें दी गई श्रृंखला में बेजोड़ को चुनिए। देखो यहाँ पे एक क्रॉस एक बिंदु है, यहाँ पे एक क्रॉस एक बिंदु है, यहाँ पे क्रॉस एक बिंदु है, यहाँ पे क्रॉस एक बिंदु है, बेजोड़ क्या हो जाएगा? एक क्रॉस दो बिंदु वाला सी। सी कहाँ छुपा बैठा है? सी आपका छुपा बैठा है ए में। तो उत्तर इसका क्या हो जाएगा? उत्तर इसका ए हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। इसमें पूछा है कि कितने त्रिभुज हैं, कितने त्रिभुज हैं, तो इसे त्रिभुज को आप देखो, यहाँ पे एक दो और तीन, तीन तो यहाँ हो गए। अगर कोई कॉम्बिनेशन इस प्रकार से बनता है तो इसमें तीन त्रिभुज होते हैं, एक दो और एक पूरा वाला तीन, तो तीन तो यहाँ हो गए, ऐसे ही तीन आपके यहाँ हो गए, तीन तीन छह। सिमिलरली आप यहाँ देखो ऐसे भी बन रहा है तो तीन तीन छह तीन नौ हो गए, ऐसे यहाँ पे बन रहा है तो तीन तीन छह नौ तीन क्या हो गए, बारह हो गए। अब इसके अतिरिक्त आपका कहाँ पे बन रहा है, इसके अतिरिक्त आपका, इसके अतिरिक्त आपका एक यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, कितने होते तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, एक तेरह हो गए, एक यहाँ पे बनता है चौदह हो गए। कोई और बन रहा है क्या? कोई और मेरे ख्याल से नहीं बन रहा है, तो इसमें कितना हो जाएंगे, चौदह हो जाएंगे। इसमें कितने त्रिभुज हो जाएंगे? इसमें चौदह त्रिभुज हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? इसमें चौदह त्रिभुज हो जाएंगे। आगे देखते हैं, धातु की अम्ल के साथ प्रतिक्रिया होने से क्या बनता है? अगर धातु और अम्ल क्या होंगे, मेटल और एसिड होगा तो मेटल ऑक्साइड बनेगा। क्षार और क्लोरीन, एक क्षार और अम्लारी साल्ट एंड बेस, एक क्षार और हाइड्रोजन साल्ट एंड हाइड्रोजन, क्षार और पानी salt and water. Salt and water जब अम्ल और क्षार मिलते हैं धातु से मिलेगा तो आप समझ लो कि कॉपर, ठीक है, HCl के साथ, HCl के साथ आप क्या मिला दो, Na मिला दो, तो ये क्या बनेगा, NaCl और H2 बनेगा, यानी कि हाइड्रोजन और साल्ट बनेगा। तो साल्ट और हाइड्रोजन यहां पे सी विकल्प सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा। अंतिम प्रश्न देख लेते हैं कि यदि क्या होता है तो अधिक जैव विविधता उत्पन्न होती है, लैंगिक प्रजनन, बाइनरी फिशन, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन या असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, किसमें सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी होती है? ये अंतिम प्रश्न आपको बताना है, ये अब मैं नहीं बताऊंगा, ये आपका मैं कंप्लीट किया, बता दो इसमें किसमें सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी होती है। तो इसका उत्तर क्या आएगा बेटा? इसका उत्तर ए हो जाएगा, लैंगिक प्रजनन। तो आपने देखा कि हम लोग को करते कितने इसमें डेढ़ घंटे से पौने दो घंटे लग गए, जबकि आपको एक घंटे में पचहत्तर क्वेश्चन करना होगा, तो आपको स्पीड बढ़ाना होगा। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं बच्चों कि हाँ चलिए, इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि आप लोग अपनी तैयारी को बिल्कुल चालू रखिए। टीम Pariksha Plus पे बहुत बेहतरीन आपका कोर्स लाया जा रहा है, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में आपका ALP और टेक्नीशियन दोनों, वो भी CBT 1 और CBT 2 दोनों दिया जा रहा है। तो आप इससे आज ही जुड़ सकते हो और उम्मीद है कि आप इससे जुड़ोगे। और टीम Pariksha Plus जो एक इंजीनियर्स की टीम है उसे आप सिलेक्शन करवाने का मौका जरूर दोगे। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार। क्लास अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट भी जरूर करिएगा ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोग को समझ में आ रही है क्लास। और अगर आप चाहते हो कि और भी ऐसे सेशन में लेके आऊं, सारे पेपर सॉल्व करवा दूं, तो प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। फिर मिलता हूं, धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।